हाय एवरीवन, क्या हाल चाल? Welcome to Unacademy NEET toppers. My name is nitesh devnani और केमिस्ट्री एजुकेटर एंड मेंटोर। क्या हाल चाल है सभी बच्चों के? सभी का स्वागत है बेटा जुनून बैच में। इस पर्टिकुलर बैच में हम लोग कंप्लीट केमिस्ट्री कर रहे हैं और हम लोगों ने बेटा स्टार्ट करी है organic chemistry, right? Organic chemistry से हम बहुत शानदार तरीके से अपना कोर्स कंप्लीट कर रहे हैं और ऑलरेडी बेटा हम लोगों ने जीओसी कंप्लीट कर लिया है और ऑलरेडी हम लोगों ने isomerism कंप्लीट कर दिया है, राइट? हम लोगों ने बेटा दो चैप्टर आप लोगों के, दो टॉपिक आप लोगों के कर दिए हैं, जीओसी भी कंप्लीट कर दिया और isomerism भी कंप्लीट कर दिया, ठीक है। आज से बेटा हम लोग हाइड्रोकार्बन स्टार्ट कर रहे हैं। ये देखिए, ये शेड्यूल लेके आते हैं आप लोगों के सामने और इसी तरीके से हम लोग क्लासेस लेते हैं। कंसिस्टेंसी ही आप लोगों को सिलेक्शन दिलाएगी बेटा, कंटेंट आप लोगों को सिलेक्शन दिलाएगा, ठीक है। आप लोगों को कुछ नहीं करना है, बस रेगुलरिटी के साथ आना है। अब तक आप लोग इतना तो समझ गए होंगे कि हाँ जी सर बहुत रेगुलर है, सर शानदार कंटेंट दे रहे हैं और आपको बस इस तरीके से इसको फॉलो करते हुए चलना है, ठीक है। चलिए फटाफट से अब चैट सेक्शन में पहले मुझे डेट बताएंगे, है ना, पहले मुझे डेट बताएंगे। जो भी जब भी हम नया टॉपिक स्टार्ट करते हैं तो पहले हम लोग यहाँ पे बेटा डेट लिखते हैं। फटाफट से आज मेरे को सभी बच्चे डेट बताएंगे। सर कितनी हो गई डेट, कितनी हो गई डेट? आज बेटा हो गई ट्वेंटी सेकेंड जुलाई। तो यहां पे हम लोग लिख लेंगे ट्वेंटी सेकेंड जुलाई और इसी के हिसाब से फिर हम लोग चलने वाले हैं ना, इसी के हिसाब से चलने वाले हैं, ठीक है। आज क्या है बेटा, सैटरडे है, ठीक है। संडे आप लोगों का ऑफ रहता है, संडे आप लोगों की क्लासेस नहीं रहेंगी। फिर आपकी क्लासेस कब रहेंगी? मंडे को। तो एल्केन्स हम लोग फिनिश कर देंगे, फिनिश कर देंगे twenty fourth July, which is which is Monday, ठीक है, which is Monday. फिर लगातार आपकी क्लासेस होएगी पच्चीस, ठीक है, छब्बीस, संडे आपका ऑफ रहेगा, ऑलराइट, सत्ताईस एंड ट्वेंटी एट। तो मतलब ट्वेंटी एट्थ जुलाई तक, ट्वेंटी एट्थ जुलाई तक आप लोगों का हाइड्रोकार्बन भी फिनिश, ट्वेंटी एट्थ जुलाई का आप लोगों का हाइड्रोकार्बन भी फिनिश। सर पूरी ऑर्गेनिक कब तक करवाओगे? सर पूरी ऑर्गेनिक कब तक करवाओगे? मैंने कल एक वीडियो भी बनाया था, मैं अभी भी आप लोगों को बता देता हूं। पूरी ऑर्गेनिक जो मेरी प्लानिंग है बेटा थर्टीएथ अगस्त तक फिनिश करने की है। थर्टीएथ अगस्त तक मैं पूरी की पूरी ऑर्गेनिक आप लोगों को फिनिश करने का मेरा पूरा प्लान है। थर्टीएथ अगस्त तक हम लोग पूरी की पूरी ऑर्गेनिक फिनिश कर देंगे, अगस्त एंड तक, ठीक है। ज्यादा से ज्यादा दो चार सितंबर तक पहुंच जाएगा और कुछ नहीं, इससे ज्यादा नहीं खींचेगा, इससे ज्यादा बिल्कुल भी नहीं खींचेगा। अगस्त एंड तक हम लोग पूरी की पूरी कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। तो क्या हम लोग रेडी हैं हाइड्रोकार्बन के लिए? क्या हम लोग रेडी हैं हाइड्रोकार्बन के लिए? मुझे आज बेटा सभी लोग यहीं पर प्रॉमिस करेंगे, शपथ लेने वाले हैं बेटा हम अभी बेटा सभी जितने भी हमारे साथ लाइव बच्चे हैं, हम सब लोग बेटा साथ में शपथ लेने वाले हैं कि हम लोग रेगुलरिटी के साथ आएंगे, हम लोग भटकेंगे नहीं, जो आप करा रहे हो उसको फॉलो करेंगे और हम हमारा सिलेक्शन लेंगे। क्या हम सभी लोग रेडी हैं? फटाफट से आग लगाओ चैट सेक्शन में, देखो ऐसे मजा नहीं आएगा। फटाफट से आग लगाइए कि हाँ जी सर रेडी हैं, आप बस पढ़ाते जाओ। सुबह दस बजे हमने केमिस्ट्री फिक्स कर दी है और केमिस्ट्री हम लोगों को आपके साथ ही पढ़नी है, राइट।
राइट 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 राइट। चलिए चलिए, बहुत सही बहुत सही, आ जाओ स्टार्ट करते हैं। आ जाइए आ जाइए आ जाइए आ जाइए आ जाइए आ जाइए, स्टार्ट करते हैं बेटा, स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करते हैं हाइड्रोकार्बन्स। चलिए यस, चलो बेटा स्टार्ट करें हाइड्रोकार्बन। यहां पे देखिए, यहां पे देखिए, चैप्टर स्टार्ट करने करने से पहले सबसे पहले मैं आप लोगों को बताता हूं कि यार ये कैसा चैप्टर है और कितने सवाल आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो, कितने क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो आप लोग इस पोर्शन से। हाइड्रोकार्बन से neet के एग्जामिनेशन में आप लोग दो से तीन क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो, दो से तीन क्वेश्चन आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो हाइड्रोकार्बन से, ठीक है। कैसा है ये चैप्टर सर, डिफिकल्ट है क्या? नहीं, इजी है चैप्टर, इजी है चैप्टर, इजी है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, ज्यादा कुछ है नहीं इस चैप्टर में, ठीक है। लेकिन हम लोगों को बहुत सारी क्या आने वाली हैं, रिएक्शंस आने वाली हैं। अब क्या आने वाली है बेटा, बहुत सारी रिएक्शंस आने वाली है। अब क्या आने वाले हैं बेटा, बहुत सारे रिएजेंट्स आने वाले हैं। तो एक काम सभी बच्चों को करना है, एक काम सभी बच्चों को करना है, एक अलग से कॉपी बनानी है, एक अलग से कॉपी बनानी है जिसमें आप सारे के सारे ये जो रिएक्शंस हैं और ये जो रिएजेंट्स हैं नोट डाउन करोगे। एक आप लोगों को न्यू कॉपी बनानी है जिसे हम लोग बोलेंगे बोलेंगे रिएजेंट एंड रिएक्शंस कॉपी। जैसे हम लोग क्या बोलेंगे, रिएजेंट और रिएक्शंस कॉपी। आपको नई कॉपी बनानी है और उसमें सारी की सारी चीजें नोट डाउन करनी है, ठीक है जी, ठीक है जी, ठीक है जी। चलिए, बहुत खूब बहुत खूब बहुत खूब। अब आ जाओ हाइड्रोकार्बन हम लोग स्टार्ट करते हैं बिना किसी बिना किसी देरी के, ठीक है, बिना किसी देरी के, ठीक है, ज्यादा दिमाग नहीं चलाना। आ जाओ आ जाओ, हाइड्रोकार्बन स्टार्ट करते हैं। सर क्या होते हैं हाइड्रोकार्बन? सबसे पहला डेफिनेशन ये आता है, सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि सर हाइड्रोकार्बन होते क्या हैं? हाइड्रोकार्बन होते हैं बेटा, हाइड्रोकार्बन होते हैं जिसमें सिर्फ और सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन हो, ओनली कार्बन एंड हाइड्रोजन। सही बात है सर, तभी देखो बेटा नाम है, तभी देखो नाम है हाइड्रोकार्बन। हाइड्रोकार्बन तो सिर्फ और सिर्फ क्या होगा बेटा, कार्बन होगा और हाइड्रोजन होगा, ठीक है सर। सर एग्जाम्पल बताओ, एग्जाम्पल अगर मैं बताऊं तो जैसे सी एच फोर, देखो कार्बन है और हाइड्रोजन है, बिल्कुल सही बात है। जैसे बेटा सी टू एच सिक्स, कार्बन है और हाइड्रोजन है, इसके अलावा और कुछ नहीं होना चाहिए, ठीक है। जैसे सी टू एच फोर, जैसे सी सिक्स एच सिक्स, बेंजीन भैया, ये कौन है बेटा, ये कौन है बेटा, बेंजीन भैया, बिल्कुल सही है, है ना। तो बेंजीन भैया क्या आएगा आप लोगों का, हाइड्रोकार्बन हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर सपोज करो ये लिखा हुआ है सी एच थ्री ओ एच, क्या ये हाइड्रोकार्बन है? मुझे चैट सेक्शन में बताइए <clears throat> बताइए क्या ये हाइड्रोकार्बन है, क्या ये हाइड्रोकार्बन है? ये कौन है बेटा, ऑक्सीजन आ गया। यहाँ पे देखो, यहाँ पे कार्बन तो है ही है, हाँ जी, हाइड्रोजन भी है, लेकिन कौन आ गया, ऑक्सीजन भी आ गया, तो ये हाइड्रोकार्बन नहीं है, ठीक है सर। सर क्या ये हाइड्रोकार्बन है, मुझे ये बताइए, क्या ये हाइड्रोकार्बन है? बच्चा बताना जरा, बच्चा बच्चा बताना जरा। नहीं, यहाँ पे कौन आ गया, नाइट्रोजन आ गया। कोई और एटम नहीं चाहिए, सिर्फ कार्बन हो और हाइड्रोजन हो। तीसरा कोई सा भी एटम आ गया तो वो हाइड्रोकार्बन नहीं होगा, तो ये नहीं है, ये नहीं है। जैसे अगर मैं बात करूं इसकी, क्या ये हाइड्रोकार्बन है?
क्या ये हाइड्रोकार्बन है? नहीं। क्या कौन आ गया? ऑक्सीजन आ गया, तो ये भी हाइड्रोकार्बन नहीं है। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। अब जो आपके हाइड्रोकार्बन होते हैं, अब जो आपके हाइड्रोकार्बन होते हैं वो सर कितने तरीके के होते हैं? हाइड्रोकार्बन मेनली आप लोगों के, मेनली आप लोगों के तीन तरीके के होते हैं, ठीक है। मेनली हाइड्रोकार्बन आपके तीन तरीके के होते हैं। ऑलराइट, आज तीनों तरीके के हम लोग लिख लेते हैं, लिखते हुए चलते हैं, फिर एक एक जैसे जैसे आप लोगों के आगे आगे हम लोग बढ़ेंगे वैसे वैसे एक एक करके हमको हाइड्रोकार्बन ही पढ़ने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तरीके का कौन सा होता है आप लोगों का? सैचुरेटेड। कौन सा होता है? Saturated hydrocarbon. एक कौन सा होता है? अनसैचुरेटेड। और एक कौन सा होता है? एरोमैटिक। एक कौन सा होता है? एरोमैटिक, ठीक है सर। सैचुरेटेड का मतलब क्या है सर? सैचुरेटेड का मतलब क्या है? सैचुरेटेड का भाई साहब मतलब है अगर कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन हो तो इसका मतलब क्या होता है? सैचुरेटेड है। मतलब क्या है? सैचुरेटेड। हम लोग यहां इसको हम लोग क्या बोलते हैं बेटा? एल्केन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एल्केन बोलते हैं। और आज हम लोगों को यही पढ़ना है, आज हम लोगों को यही पढ़ना है। बिल्कुल सही सर। अनसैचुरेशन का क्या मतलब है? अनसैचुरेशन में बेटा पाई बॉन्ड होता है। जैसे आपका सैचुरेटेड है तो यहां पे कोई भी पाई बॉन्ड नहीं होता, यहां पे नो पाई बॉन्ड। लेकिन आप लोगों का जो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होते हैं, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होते हैं, इसमें पाई बॉन्ड आता है। जैसे सर एग्जांपल बताओ, जैसे कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, इसको हम लोग कौन बोलते हैं बेटा? एल्कीन्स बोलते हैं। जैसे कार्बन ट्रिपल बॉन्ड कार्बन, इसको हम लोग क्या बोलते हैं बेटा? एल्काइंस बोलते हैं। बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही है सर, सही है सर। अब लास्ट वाला कौन सा बेटा? एरोमैटिक। एरोमैटिक कैसे? जैसे बेंजीन वाले, जैसे हम लोगों को बेटा अब पता है, आप लोगों को ये पता है या नहीं पता, एक बार चैट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि अगर मैं कोई सा भी आपको रैंडम कंपाउंड दे दूं तो आप उसको क्लासिफाई कर सकते हो या नहीं कर सकते as aromatic, anti aromatic, non aromatic. हम लोगों ने जीओसी में करा है, ठीक है। देखो जिन बच्चों का जीओसी नहीं हुआ है अभी, बैकलॉग है, उसमें घबराने की कोई बात नहीं है, है ना। बैकलॉग है, है कोई दिक्कत की बात नहीं है, उसको आप एक्स्ट्रा टाइम देके कवर करते रहो। लेकिन जो आप लोगों का करंट टॉपिक चल रहा है, जैसे हाइड्रोकार्बन अभी स्टार्ट हो चुका है, तो हाइड्रोकार्बन आप लोग मिस बिल्कुल भी नहीं कर सकते हो, ठीक है। हाइड्रोकार्बन आप लोगों को कंटिन्यूसी, कंटिन्यूटी के साथ बढ़ते हुए चलना है और थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम लेके आप लोगों को बैकलॉग क्लियर करते हुए चलना है। ये जो करंट टॉपिक चल रहा है ये कोई भी बच्चा नहीं छोड़ेगा, ठीक है। अब आ जाओ एरोमैटिक। एरोमैटिक कौन होते हैं आपका? जैसे बेंजीन हो गया, C six H six, C six H six है ना, तो ये आप लोगों का कौन है? एरोमैटिक है। आएगा देखो, ये हमको पूरा का पूरा एक एक चीज पढ़नी है। हमको एल्केन्स भी पढ़ने हैं आज, हमको एल्कीन भी पढ़ने, एल्काइन भी पढ़ने और हमको एरोमैटिक भी पढ़ने। तो एक एक करके हाइड्रोकार्बन में हम ये सारे चीज पढ़ने वाले हैं, ठीक है। स्टार्ट आज से कर रहे हैं बेटा एल्केन्स। आ जाओ जी, एल्केन्स। आ जाओ जी, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। एल्केन सर, एल्केन्स बोले तो carbon single bond carbon, carbon single bond carbon, बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही है सर। बोले तो सैचुरेटेड, बोले तो सैचुरेटेड, बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही सर। इनका जनरल फॉर्मूला क्या होता है? जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N plus two, ठीक है sir, C N H two N plus two. क्या करो, एन की जगह डालते जाओ, वन डालो, टू डालो, थ्री डालो एंड सो ऑन। डालना जरा वन डालना, एन की जगह जरा वन डालना, वन डालना। जैसे ही वन डालोगे तो सी वन हो जाएगा और टू इंटू वन ये कितना हो जाएगा, टू प्लस टू कितना हो जाएगा, फोर, तो क्या हो जाएगा सी एच फोर। एन की जगह टू डालो तो हो जाएगा सी टू एच सिक्स, एन की जगह थ्री डालो तो हो जाएगा सी थ्री एच एट। तो कौन है बेटा, ये है मीथेन, ये है ईथेन, ये है प्रोपेन। सही है, बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही है सर, ये सब चीजें सही हैं, बिल्कुल ठीक है सर, बिल्कुल ठीक है। अब देखो आप लोगों को क्या पढ़नी है, देखो तीन चीजें बेसिकली होती हैं, है ना। एक होती है फिजिकल प्रॉपर्टीज, एक होती है मेथड ऑफ प्रिपरेशन और एक होती है केमिकल प्रॉपर्टीज। सबसे पहले आ जाओ फिजिकल प्रॉपर्टीज पे, ठीक है। सबसे पहले आ जाइए फिजिकल प्रॉपर्टीज पे, है ना। हेडिंग डालो बेटा, हेडिंग डालो फिजिकल प्रॉपर्टी। आ जाओ जी, आ जाओ, फिजिकल प्रॉपर्टी। अब सर फिजिकल प्रॉपर्टी में हम लोग क्या पढ़ते हैं, फिजिकल प्रॉपर्टी में हम लोग क्या पढ़ते हैं, फिजिकल प्रॉपर्टी में हम लोग दो चीजें पढ़ते हैं। क्या, सबसे पहली जो चीज आती है वो आती है बेटा बॉइलिंग पॉइंट। क्या आता है, बॉइलिंग पॉइंट आता है। बड़े ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। फिजिकल प्रॉपर्टी में सबसे पहली जो चीज आती है वो आती है बॉइलिंग पॉइंट। अब देखो बॉइलिंग पॉइंट दो फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। बॉइलिंग पॉइंट भाई साहब कितने फैक्टर पे डिपेंड करता है, कितने पे करता है, दो पे करता है, ठीक है। सबसे पहला फैक्टर कौन सा है, सबसे पहला फैक्टर है मास। सबसे पहला फैक्टर है क्या, मॉस। मॉस, वो देखिए बेटा कौन सी मूवी है, साउथ इंडियन मूवी है ना, तूफान उठेगा, है कौन सी है बेटा, मेरी जंग, वन मैन आर्मी, बोलता है ना तूफान उठेगा, देखिए क्या, देखिए, हम्म हम्म आजा मॉस, है ना। अब यहां पे देखिए जो बॉइलिंग पॉइंट है that is directly proportional to your mass. Boiling point is directly proportional to your mass, ठीक है। मास से क्या रहेगा बेटा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा। नहीं पता तुम लोगों को बेटा, ऐसे डायलॉग होता है, उसका नाम शायद उसमें मॉस, मॉस, मास होता है, ऐसा है कुछ तो। अब यार ऐसे ही होता है यार, यही चलता है बेटा, है ना। चलिए बताइए, ये बताइए बेटा, उत्तर दीजिए बॉइलिंग पॉइंट का, ऑर्डर दीजिए, बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर दीजिए।
बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर दीजिए। चलिए बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर दीजिए। यहाँ पे देखिए, बताइए, कुछ नहीं, boiling point is directly proportional to mass. यहाँ पे देखो, क्या ये पेंटेन है, क्या ये ब्यूटेन है, हाँ। क्या ये प्रोपेन है, हाँ। तो क्या यहाँ पे पांच कार्बन है, बिल्कुल सही है। यहाँ पे पांच कार्बन है, यहाँ पे चार कार्बन है, यहाँ पे तीन कार्बन है। तो जितना ज्यादा मास, जितना ज्यादा मास उतना ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट। तो क्या ये ऑर्डर आ गया, क्या ये ऑर्डर आ गया? बिल्कुल आ गया। सीधी सीधी बात, boiling point is directly proportional to mass, boiling point is directly proportional to mass. अब अब जरा फटाफट से चैट सेक्शन में पूछो मेरे से, अब फटाफट से जरा चैट सेक्शन में पूछो, सर मास सेम हो गया तो पूछो, पूछो, देखो पूछोगे नहीं तो बताएंगे नहीं, पूछोगे नहीं तो बताएंगे नहीं, है ना। बोलो सर मास सेम हो गया तो, अगर बेटा मास सेम हो गया तो नेक्स्ट पॉइंट पे जाना है, boiling point is inversely proportional to branching, is inversely proportional to branching, ठीक है, ठीक है। ब्रांचिंग मतलब साइड चेन, ब्रांचिंग मतलब साइड चेन, ठीक है। अच्छा ये पॉइंट कब लगाना है, ब्रांचिंग वाला पॉइंट कब लगाना है? If mass is same, if mass is same, अगर मास सेम है तो आप लोगों को क्या देखनी है, ब्रांचिंग देखनी है। तो आप लोगों को क्या देखनी है बेटा, ब्रांचिंग देखनी है, ठीक है। अच्छा हमें सिखा दिया है, यहाँ आ जाओ बेटा, जैसे ये देखो C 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 करती कार्बन फिरे। चलो ये बताओ, ये बताओ, अब यहाँ पे देखो क्या मास सेम है। सबसे पहला आप क्या देखोगे, मास देखोगे। सबसे पहला मास क्या देखोगे, मास देखोगे, ठीक है। उसके बाद ब्रांचिंग देखोगे, क्या मास सेम है कि देखो जैसे यहाँ पे पांच कार्बन है, देखो मैंने हाइड्रोजन नहीं बनाया, हाइड्रोजन तो वैलेंसी पूरी करने के लिए आप लोग बना लेना, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ पे क्या है पांच कार्बन, यहाँ पे क्या है पांच कार्बन, यहाँ पे भी देखो पांच कार्बन है, एक दो तीन चार पांच, यहाँ पे भी पांच कार्बन, यहाँ पे भी पांच कार्बन, यहाँ पे भी कितने बेटा पांच कार्बन, सब में पांच कार्बन। तो मास क्या होगा इनका, सेम होगा। मास सेम आता से ही नेक्स्ट फैक्टर is branching. तो यहां देखो जीरो ब्रांचिंग, यहां क्या है बेटा जीरो ब्रांच, बिल्कुल सही है। यहां देखो एक ब्रांच है, यहां देखो एक ब्रांच है, हाँ जैसे यहां एक ब्रांच है। और यहां देखिए क्या यहां दो दो ब्रांच है, क्या यहां दो दो ब्रांच है, हाँ तो यहां दो ब्रांच है, ब्रांच ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट कम। तो उत्तर क्या आ गया, ये आ गया सर, उत्तर क्या आ गया, ये आ गया सर, सही है सर, सही है सर, सही है सर। अब इधर ही हम लोग ये क्वेश्चन करेंगे। आ जाओ जरा इसका आंसर बताओ, जरा इसका आंसर बताइए। चलिए बेटा सवाल भी तो करते हुए चलने हैं। बिल्कुल सर, अरे सर क्या बात करती है सर, खूब सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करने वाले, टेंशन की कोई लेने की बात नहीं है। फटाफट से सेशन को लाइक कर दोगे इसी बात पर, जल्दी से जल्दी से जल्दी से। चलिए ये बताइए, आ जाओ, देखो पहले जरा कार्बन गिनो पहले, देखो एक दो तीन चार पांच छह, यहाँ पे कितने छह कार्बन, एक दो तीन चार पांच छह, यहाँ पे भी छह कार्बन, एक दो तीन चार पांच छह, छह कार्बन, मतलब मास सेम है सबका।
मास क्या है बेटा? सबका सेम है। ये बेटा एक भी ब्रांच नहीं, यहाँ पे जीरो ब्रांच, यहाँ पे एक ब्रांच, एक ब्रांच दिख रही होगी बेटा, दिख रही है, ये रही ना बेटा, भाई साहब ये रही ना, हाँ। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे दो दो ब्रांच है, यहाँ पे दो दो ब्रांच है, तो ब्रांचिंग ज्यादा, ब्रांचिंग ज्यादा तो मास कम, थर्ड का सबसे कम, फर्स्ट का सबसे ज्यादा, वन टू का थ्री, वन टू का थ्री, है ना, है ना। वैसे तो वन टू का फोर होता था, ध्यान है आप लोगों का, है, वन टू का फोर होता था ना बेटा, यहाँ पे क्या है बेटा, वन टू का थ्री, वन टू थ्री, वन सबसे ज्यादा, फिर टू, फिर थ्री, ठीक है। चलिए चलिए ठीक है सर, हम लोगों को, हम लोगों को बॉइलिंग पॉइंट समझ में आ गया सर। दूसरा कौन सा पॉइंट है, दूसरा कौन सा पॉइंट है, दूसरा है पॉइंट, दूसरी फिजिकल प्रॉपर्टी है सॉल्युबिलिटी। दूसरी फिजिकल प्रॉपर्टी है बेटा सॉल्युबिलिटी। ए जी ए जी ओ जी, हाँ जी हाँ जी, है ना। दूसरी, दूसरी प्रॉपर्टी क्या है, सॉल्युबिलिटी। अब देखो, अब देखो, देखो, अब आप बताओ, ये आप लोगों ने कोट पढ़ा है कहीं पे, सुनना आप ध्यान से, है ना, इंग्लिश के कुछ कोट हैं, है ना। एक इंग्लिश का कोट है कि birds with same feather flock together, आया ना, सुना ये, birds with same feather flock together, है सर नहीं सुना ये सर। अच्छा ये सुना है कि you are average of five you surround yourself with, ये तो सुना होगा बेटा इंस्टाग्राम के रीलों में, है। या फिर ये सुना है कुसंगति होती है और सुसंगति होती है, जैसी आपकी संगत रहेगी वैसे ही आप भी रहोगे, ये आपने सुना है। मतलब आपके आसपास के जैसे लोग हैं वैसे ही आपका भी नेचर और आपके भी पर्सनैलिटी बन जाती है, ठीक है, ठीक है, ये सुना है ना, सुना है सर। तो सॉल्युबिलिटी इसी, इसी फंडे पे चलती है सर। क्या अगर सपोज करो कोई सा भी पोलर सल्यूट है, कोई सा भी पोलर सल्यूट है, तो ये कौन माँगता है, ये माँगता है पोलर सॉल्वेंट। अच्छा सर, अच्छा सर, और अगर कहीं पर भी नॉन पोलर सल्यूट है, कहीं पर भी नॉन पोलर सल्यूट है, तो ये क्या माँगता है, नॉन पोलर सॉल्वेंट माँगता है। इस फंडे को हम क्या बोलते हैं, सेम सेम। इस फंडे को हम क्या बोलते हैं, सेम सेम। जैसे ये पोलर सल्यूट तो polar solvent, non polar solute तो नॉन पोलर सॉल्वेंट। इस फंडे को बोला जाता है लाइक डिसॉल्व लाइक। क्या बोला जाता है, like dissolve like, like dissolve like बोला जाता है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। ऑप्शन फोर है डिक्रीजिंग में, एक सेकंड रुक जाओ, डिक्रीजिंग बताना था क्या हमें, कौन है भाई साहब, इसको पकड़ लो भैया, इसको पकड़ लो, पकड़ लो, इसको पकड़ लो, पकड़ लो, इसको जाने ना दो। ये अनोखा पीस है बेटा, ये अनोखा पीस है, इसको जाने ना देना बेटा, इसको पकड़ लो आज, इसको बेटा यहीं पर ही क्लास में बिठा के बैठेंगे। डिक्रीजिंग ही तो लिखा है, वन सबसे ज्यादा, देन सेकंड, देन थर्ड। पकड़ लो बेटा इसको, इसको पकड़ लो बेटा, ये अनोखा पीस है, इसको जाने नहीं देंगे बेटा आज। अबे डिक्रीजिंग ही तो है, वन सबसे ज्यादा, देन टू, देन थ्री। आ जाओ, like dissolve like, like dissolve like, ठीक है सर। अब यहाँ देखिए, अब यहाँ देखिए, अब यहाँ देखिए, जैसे सपोज करो ये फंडा है, जैसे सपोज करो कोई सा भी ये मॉलिक्यूल है, कैसा मॉलिक्यूल है, ये मॉलिक्यूल है, देखो ये मॉलिक्यूल, ये हमने क्या बना दिया, ये हमने अल्कोहल बना दिया, OH ग्रुप लगा दिया, हमने क्या लगा दिया, अल्कोहल बना दिया, ठीक है। अब देखो इसमें ये जो OH वाला हिस्सा होता है ना, ये जो OH वाला हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा, ये है आपका हाइड्रोफिलिक हिस्सा। हाइड्रोफिलिक क्या होता है सर? हाइड्रोफिलिक होता है वाटर लविंग। क्या होता है? वाटर लविंग, मतलब इसको पानी पसंद है, है ना। जैसे किसी को बेस पसंद है, वैसे भाई साहब को पानी पसंद है, ठीक है। किसको क्या पसंद है? पानी पसंद है, तो इसको हमने क्या बोला, हाइड्रोफिलिक हिस्सा बोला, ठीक है। और इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, पोलर पार्ट भी बोल सकते हैं। इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, पोलर पार्ट भी बोल सकते हैं, ठीक है सर, ठीक है सर। ऐसे ही कौन सा हिस्सा है, एक और हिस्सा है ये वाला, ये चेन भी तो है बेटा, देखो कंपाउंड में दो हिस्से हैं, एक तो ये चेन है, हाँ, और एक ये OH है। तो OH क्या है बेटा, polar part, water loving, hydrophilic. ये जो चेन वाला पार्ट है, ये जो चेन वाला पार्ट है, ये है बेटा हाइड्रोफोबिक, हाइड्रोफोबिक, ठीक है। या फिर इसे हम क्या बोलेंगे, नॉन पोलर पार्ट। क्या बोलेंगे, नॉन पोलर पार्ट, ठीक है, ठीक है। अब आपको इसको पानी में क्या करना है, मिक्स करना है। आपको इसको पानी में क्या करना है बेटा, मिक्स करना है, है ना, सॉल्यूबल करना है पानी में। तो बेटा पानी आया, हाँ जी आया, देखो पानी आया, हाँ जी आया। तो पानी क्या होता है, पानी भी आपका पोलर होता है। पानी क्या है बेटा, पानी भी आपका पोलर है। तो अब आप मुझे बताओ, अब आप खुद सोच के बताना, अब आप खुद मुझे सोच के बताना, अगर ये पोलर है, पानी पोलर है, तो क्या इसको ये नॉन पोलर हिस्सा पसंद आएगा क्या? नहीं आएगा बेटा। तो यही तो बताया था मैंने आपको, पोलर को कौन सा आता है, पोलर हिस्सा पसंद, ठीक है। तो ये जो अगर आपका पानी है तो इसको ये नॉन पोलर हिस्सा पसंद नहीं आएगा, ये पोलर हिस्सा पसंद आएगा, ये पोलर हिस्सा पसंद आएगा, बिल्कुल सही है। तो सपोज करो ऐसा कोई मॉलिक्यूल है, सुनना ध्यान से, सपोज करो ऐसा कोई मॉलिक्यूल है, ये छह कार्बन है, जैसे सपोज करो ये मैंने ये बनाया, ये मैंने ये बनाया, मैंने एल्कोहल नहीं बनाया, मैंने क्या बना दिया, एल्केन्स, मैंने क्या बना दिया, एल्केन। अब देखो क्या इसमें पूरा का पूरा नॉन पोलर हिस्सा है? पोलर हिस्सा तो है ही नहीं, OH दिख रहा है क्या कहीं पे भी, OH दिख रहा है कि नहीं? तो यहाँ पे कितने कार्बन है, छह कार्बन का नॉन पोलर पार्ट है, सही बात है सर। यहाँ पे पांच कार्बन का नॉन पोलर पार्ट है, सही बात है सर। यहाँ पे चार कार्बन का नॉन पोलर पार्ट है, सही बात है सर, सही बात है। अब बताओ नॉन पोलर चाहिए क्या हमें? नहीं चाहिए, हमें तो पोलर वाले चाहिए होते हैं, डिसॉल्व करने के लिए पोलर वाले चाहिए। तो ये कौन है? नॉन पोलर है, तो ये तो बुरी बात है रे, है ना। यहाँ पे देखो नॉन पोलर हिस्सा कम है, चार कार्बन ही है, तो ये फिर भी अच्छा है, ये फिर भी अच्छा है। तो ऑर्डर क्या रहेगा सोल्यूबिलिटी का? ये हो जाएगा। ऑर्डर क्या हो जाएगा सोल्यूबिलिटी का? ये हो जाएगा। ऑर्डर क्या हो जाएगा सोल्यूबिलिटी का? ये हो जाएगा, ठीक है। अच्छा सर थोड़ा सा और इजी भाषा में लिख दो सर हमारे लिए, थोड़ा सा और इजी भाषा में लिख दें। अगर थोड़ा सा और इजी भाषा में लिख दें तो लिखो solubility is inversely proportional to mass, inversely proportional to mass. देखो मॉस क्या है बेटा, ज्यादा है, छह कार्बन है, तो सॉल्युबिलिटी क्या है बेटा, कम है। सॉल्युबिलिटी क्या है कि बेटा, कम है। अरे सर ऐसा बोलो ना सर, क्या पोलर क्या नॉन पोलर कर रहे हो, वो फंडा है, वो फंडा बेटा, फंडा भी तो समझाना है आप लोगों को, आप लोगों को बेटा फंडा भी तो समझाना है। ठीक है, ठीक है जी, ठीक है जी। तो आप लोगों की सॉल्युबिलिटी क्या होगी, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू मास। तो यहाँ पे बेटा छह कार्बन, यहाँ पे पांच कार्बन, यहाँ पे चार कार्बन, तो चार कार्बन वाले की ज्यादा सॉल्युबिलिटी, ठीक है, ठीक है, ठीक है। आ जाओ, अब यहां देखिए, यह देखिए मेथड ऑफ प्रिपरेशन। अब आ जाओ बेटा, बनाने वाले हैं बेटा, अब साइंटिस्ट बनने वाले हैं आज अपन। आज अपन क्या बनने वाले हैं बेटा, साइंटिस्ट बनने वाले हैं। आज अपन लोग एल्केन्स बनाएंगे। ओ हो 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 हो, फिर किसी एक दिन आएगा जब एल्कीन्स बनाएंगे, एक दिन आएगा जब एल्काइंस बनाएंगे, और एक दिन आएगा जब एरोमेटिक बनाएंगे। कितनी जनता हमारे साथ रहेगी तब तक बताओ? एरोमेटिक लास्ट कंपाउंड है, कितनी जनता हमारे साथ रहेगी तब तक एरोमेटिक के साथ? जरा करो मैं बेस्ट चैप्टर कौन, हाइड्रोकार्बन। कितनी जनता बेटा साथ रहेगी तब तक, लिखो मैं, ठीक है। Method of preparation, method of preparation बोलो, वो भटकाएगी हम नहीं जाएंगे, बोलो, ठीक है। मेथड ऑफ प्रिपरेशन क्या है? From unsaturated hydrocarbon, from unsaturated hydrocarbon. मतलब सर एल्कीन एल्काइन की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं बेटा? एल्कीन एल्काइन की बात कर रहे हैं ना, from unsaturated hydrocarbon, unsaturated hydrocarbon, ठीक है। जैसे ये देखो ये एल्कीन है, ये देखो एल्कीन है, सही है सर, है ना। ये जैसे सपोज करो एल्काइन है, पाई बॉन्ड बोलो बेटा, क्या यहाँ पे एक पाई बॉन्ड? हाँ जी सर, यहाँ पे एक पाई बॉन्ड, ठीक है। यहाँ पे कितने पाई बॉन्ड? दो पाई बॉन्ड, यहाँ पे दो पाई बॉन्ड। तो देखिए देखिए सबसे पहली बात तो, सबसे पहली बात तो बेटा, सबसे पहली बात तो, सबसे पहली बात तो जितने पाई बॉन्ड है उतने H2 के मॉलिक्यूल्स लगते हैं। कितने H2 के मॉलिक्यूल लगेंगे? यहाँ पे H2 का एक मॉलिक्यूल लगा, एक पाई बॉन्ड था तो एक मॉलिक्यूल। यहाँ पे कितने पाई बॉन्ड थे? दो पाई बॉन्ड, तो यहाँ पे दो H2 के मॉलिक्यूल। अब क्या करते हैं सर H2 के मॉलिक्यूल, क्या करते हैं H2 के मॉलिक्यूल? H2 के मॉलिक्यूल इस पाई बॉन्ड पे जाके ऐड हो जाते हैं, इस पाई बॉन्ड पे जाके ऐड हो जाते हैं। कैसे ऐड होते हैं सर, जरा करा के दिखाइए ऐड, जरा करा के दिखाइए ऐड। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखो, ये एक हाइड्रोजन यहाँ आ गया, ये एक हाइड्रोजन यहाँ आ गया। देखो H2 add हुआ, H और H, H2 add हुआ, H2 add हुआ, बिल्कुल हुआ, बिल्कुल हुआ। तो देखो एल्केन बन गया ना, कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन आ गया, एल्केन बन गया, बिल्कुल सही है। ऐसे ही यहाँ पे कितने पाई बॉन्ड है? दो, तो कितने मॉलिक्यूल आए H2 के? दो मॉलिक्यूल आए। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक H, एक H यहाँ हुआ और एक हाइड्रोजन ऊपर की साइड हो गया। हुआ या नहीं हुआ? बिल्कुल हुआ। हुआ या नहीं हुआ? बिल्कुल हुआ, बिल्कुल हुआ। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड बन गया, तो एल्केन बन गया। तो इस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं? इस रिएक्शन को भाई साहब बोला जाता है हाइड्रोजनेशन। ये क्या हो रहा है? हाइड्रोजनेशन हो रहा है, मतलब हाइड्रोजन जाके क्या हो रहा है? ऐड हो रहा है, उसको हम क्या बोलते हैं? हाइड्रोजनेशन बोलते हैं। ठीक है सर, ठीक है सर, इसको हम क्या बोलते हैं? हाइड्रोजनेशन। हाइड्रोजन क्या हो रहा है? जाके ऐड हो रहा है, जाके ऐड हो रहा है। ठीक है सर, ठीक है सर, ये समझ में आया है ना। अच्छा, अब यहां पे एरो के ऊपर क्या रहेगा सर? एरो के ऊपर आपका क्या रहता है? एरो के ऊपर रहता है जैसे निकल हो सकता है, प्लैटिनम हो सकता है, या फिर पैलेडियम हो सकता है। ये कौन है सर? ये कैटलिस्ट है। ये कौन है बेटा? कैटलिस्ट है। ऐसे ही यहाँ पे बेटा निकल हो सकता है, प्लैटिनम हो सकता है और पैलेडियम हो सकता है। तो ये कौन है बेटा? कैटलिस्ट है। तो ये हमको क्या, क्या जरूरत पड़ती है? कैटलिस्ट की जरूरत पड़ती है इस रिएक्शन में। ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए बेटा, अब यहाँ पे देखिए, अब सुनो, हाइड्रोजनेशन है रिएक्शन। सर अगर हाइड्रोजनेशन की डेफिनेशन लिखनी है तो क्या लिखेंगे बताइए ना जरा, चैट सेक्शन में बेटा बताना जरा, हाइड्रोजन की डेफिनेशन क्या लिखेंगे?
डेफिनेशन क्या लिखेंगे? डेफिनेशन भाई साहब लिखेंगे एडिशन ऑफ हाइड्रोजन। लिख सकता हूं या नहीं लिख सकता? लिख सकते हैं sir. Addition of hydrogen, addition of hydrogen क्या है? हाइड्रोजनेशन है। सही है सर, सही है सर, सही है। अब देखो हाइड्रोजन जाके ऐड हो रहा है, ये कौन सा एडिशन है? सिन एडिशन है। कौन सा एडिशन है? सिन एडिशन है। सर सिन एडिशन क्या होता है? सर सिन एडिशन क्या होता है? यहां पे देखो, यहां पे देखो, दोनों के दोनों हाइड्रोजन के एटम सेम साइड से ऐड हुए हैं। देखो यहां पे डबल बॉन्ड था, देखो यहां पे डबल बॉन्ड था, यहां पे डबल बॉन्ड था, हाँ हाँ, दोनों हाइड्रोजन क्या करें? सेम साइड से आए हैं। देखो देखो दोनों हाइड्रोजन क्या करें? सेम साइड से हैं, बिल्कुल। यहां पे भी देखो ये जो दो आपके मीठे कलर वाले हाइड्रोजन है, ये दोनों के दोनों सेम साइड से है। ये जो व्हाइट कलर वाले हाइड्रोजन है, ये दोनों के दोनों भी सेम साइड से है, ऊपर से आ रहे हैं, ये दोनों के दोनों नीचे से आ रहे हैं, सेम साइड से आने चाहिए। तो इनको हम क्या बोलते हैं बेटा? सिन एडिशन बोलते हैं। इनको हम क्या बोलते हैं? सिन एडिशन बोलते हैं। एक बात हमेशा ध्यान रखना, जो हाइड्रोजनेशन रिएक्शन है, it is always exothermic, it is always exothermic, it is always exothermic. मतलब हीट एनर्जी क्या करेगी? रिलीज करेगी। हीट एनर्जी क्या करेगी? रिलीज करेगी। डेल्टा एच क्या आएगा बेटा? नेगेटिव आएगा। डेल्टा एच क्या आएगा बेटा? नेगेटिव आएगा। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही है। अच्छा ये पॉइंट समझे, ये पॉइंट समझे सर, ठीक है। अच्छा इधर ही बेटा डेल्टा एस, डेल्टा एस भी क्या आती है? नेगेटिव आती है। सर डेल्टा एस क्या है सर? हमने तो कुछ भी कभी भी नहीं सुना ये, हमने तो सर इस भाई साहब को कभी भी नहीं देखा है। इस भाई साहब का नाम क्या है? एंट्रोपी, है ना। तो एंट्रोपी क्या करती है? डिक्रीज करती है। सर इन भाई साहब को कब पढ़ाओगे आप? जब हम लोग थर्मोडायनेमिक्स पढ़ेंगे, ठीक है। ग्यारहवीं कक्षा का एक चैप्टर होता है थर्मोडायनेमिक्स, उधर जब हम पढ़ेंगे तो हम पढ़ेंगे एंट्रोपी, ठीक है। तो अभी के लिए समझ लीजिए कि एंट्रोपी इस रिएक्शन में क्या है? नेगेटिव है, ठीक है। अच्छा एक और भाई साहब आते हैं, आते हैं सर, क्या आते हैं? Delta G is negative, delta G is also what? Negative. Sir delta G कौन से भाई साहब है, ये भी हमने कभी नहीं सुने। ये होता है बेटा Gibbs free energy, Gibbs free energy, Gibbs free energy, ठीक है। तो अच्छा आप लोग तो इतना समझिए, डेल्टा एच भी नेगेटिव, डेल्टा एस भी नेगेटिव, डेल्टा जी भी नेगेटिव, सब क्या है? नेगेटिव है। सब क्या है बेटा? नेगेटिव है। ठीक है सर, ठीक है सर। अब देखिए यहाँ पे जरा, अब यहाँ पे देखिए जरा, अब जरा क्या करते हैं, रेट ऑफ रिएक्शन को कंपेयर करते हैं। क्या करते हैं? रेट ऑफ रिएक्शन को कंपेयर करते हैं। यहां ध्यान लगाइएगा बेटा, यहां ध्यान लगाइएगा। इसको हम लोग प्यार से क्या बोल रहे हैं रेट ऑफ रिएक्शन को? आर ओ आर, ठीक है। आया अब यहां देखो, रेट ऑफ रिएक्शन किस पे डिपेंड करती है? रेट ऑफ रिएक्शन किस पे डिपेंड करती है? Rate of reaction is is more, या फिर डायरेक्ट ऐसे लिखते हैं, जो रेट ऑफ रिएक्शन है किसकी? एल्काइंस की, वो ज्यादा है एज कंपेयर टू एल्कीन्स। बात भी सही है बेटा, बात हजम हो रही है या नहीं हो रही है? बात हजम हो रही है? रेट ऑफ रिएक्शन एल्काइंस की ज्यादा है as compare to alkene. Sir कैसे हजम हो रही है सर, कैसे कैसे सर? यहाँ पे देखो एल्काइन में बेटा ट्रिपल बॉन्ड होते हैं, एल्कीन में बेटा डबल बॉन्ड होते हैं। आप खुद देखो क्या यहाँ पे ज्यादा पाई बॉन्ड है, यहाँ पे दो पाई बॉन्ड है ना। अंकल दीदी जरा बताओ, यहाँ पे दो पाई बॉन्ड है, हाँ जी सर यहाँ पे दो पाई बॉन्ड है, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ज्यादा है, यहाँ पे एक पाई बॉन्ड है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी कम है, तो अटैक ज्यादा कहाँ होगा, दो पाई बॉन्ड पे। अटैक ज्यादा कहाँ होगा, दो पाई बॉन्ड पे। सही है, सही है, सही है। तो रेट ऑफ रिएक्शन एल्काइंस की ज्यादा होती है एज कंपेयर टू एल्कीन्स, बिल्कुल सही है। दूसरा क्या है, rate of reaction is inversely proportional to stability. ये तो देखो हर रिएक्शन के लिए बोल सकते हैं हम, क्या ये हर रिएक्शन के लिए बोल सकते हैं हम? बिल्कुल बोल सकते हैं। अगर कंपाउंड स्टेबल है तो भाई साहब बोलेंगे हमको नहीं जा रहा रिएक्शन में, बोलेंगे ना, बोलेंगे ना। अगर कंपाउंड स्टेबल है तो वो रिएक्शन में नहीं जाएगा, तो रेट ऑफ रिएक्शन कम हो जाएगी, तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल। ठीक है सर, अब आ जाओ सवाल करते हैं, कंपेयर रेट ऑफ रिएक्शन। अब आ जाओ, आ जाओ बेटा, अब एक एक करके क्या करना है, सवाल करना है। आ जाइए बेटा, आ जाओ, चलो ये रहा आप लोगों का पहला क्वेश्चन, आंसर बताते जाइए, ठीक है, आंसर बताते जाओ, चलो फटाफट फटाफट। फर्स्ट, फर्स्ट का आंसर बोलिए, फर्स्ट का आंसर बोलिए सर। वेरी इजी, यहाँ पे दो पाई बॉन्ड, यहाँ पे एक पाई बॉन्ड, जितने ज्यादा पाई बॉन्ड उतनी ज्यादा हाइड्रोजनेशन, ये आंसर रहेगा। सही है, सही है, बिल्कुल सही है। अब ये बताइए सेकंड का, सेकंड का आंसर बताइए, सेकंड का आंसर बताओ। अब ये कैसे करते थे, यहाँ पे देखो एल, एल्कीन है, दोनों एल्कीन है, ये भी एल्कीन है, ये भी एल्कीन है। एल्कीन की स्टेबिलिटी कैसे पता लगाते हो, अल्फा हाइड्रोजन से। अब अल्फा हाइड्रोजन जिसको नहीं निकालना आता वो सीख ले एक और बार। क्या करना है आपको, डबल बॉन्ड को ऐसे हाईलाइट करना है, डबल बॉन्ड को ऐसे हाईलाइट कर दो, दोनों को हाईलाइट कर दिया, बिल्कुल कर दिया सर। अब इस डबल बॉन्ड से कौन कौन से कार्बन लगे हुए हैं सर, ये वाला लगा हुआ है तो इसको अल्फा बोल दो, ये वाला लगा हुआ है तो इसको अल्फा बोल दो, ठीक है, ठीक। अब यहाँ पे देखो कितने हाइड्रोजन, तीन, यहाँ पे भी तीन, तो यहाँ पे छह अल्फा हाइड्रोजन, सही है सर। अब ये डबल बॉन्ड है तो ये वाला कार्बन जुड़ा है, हाँ, और ये वाला कार्बन जुड़ा है, हाँ, तो ये अल्फा सही है, ये अल्फा, हाँ, तो यहाँ तीन, यहाँ तीन, यहाँ भी छह अल्फा हाइड्रोजन। सबसे पहली बात तो ये सुनिए, जितने ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन उतनी ज्यादा स्टेबिलिटी। पर यहां तो अल्फा हाइड्रोजन सेम है, यहां तो अल्फा हाइड्रोजन सेम है, तो यहां पे देखिए, यहां पे दूसरा फंडा लगता है। ये कौन है बेटा, सिस है। ये कौन है बेटा, सिस है। सिस दिख गया कैसे, देखो दोनों C S three same side है, दोनों सी एस थ्री ऊपर है, बिल्कुल सही। और यहाँ पे देखो एक सी एस थ्री ऊपर, एक सी एस थ्री नीचे, तो ये कौन सा है, ट्रांस है। ये कौन सा है, ट्रांस है, सही बात है सर। अगर मैं स्टेबिलिटी की बात करूं, अगर मैं स्टेबिलिटी की बात करूं तो ये मैंने आपको सिखाया है, हाइपर कॉन्जुगेशन में सिखाया है, कौन ज्यादा स्टेबल है? Yes, very good, trans is more stable than cis, trans is more stable than cis. और अगर मैं रेट ऑफ रिएक्शन की बात करूं, रेट ऑफ रिएक्शन की बात करूं, है ना, या फिर रेट ऑफ हाइड्रोजनेशन की बात करूं, तो ट्रांस की कम हो जाएगी एज कंपेयर टू सिस। सही है, सही है या नहीं है? देखो ना, स्टेबिलिटी से इनवर्सली प्रोपोर्शनल था, तो स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा होती है? ट्रांस की ज्यादा होती है। तो रिएक्टिविटी किसकी ज्यादा होगी? सिस की ज्यादा होगी। परफेक्ट है। फटाफट से एक बार थम्स अप दे दो, सेशन को लाइक करके बता दो कि हाँ जी सर कोई दिक्कत की बात नहीं है। सेशन को एक बार लाइक करके बता दीजिए कि कोई दिक्कत की बात नहीं है, हमें आ गया समझ में। सही है, आगे बढ़े, आगे बढ़े बेटा, आगे बढ़े, आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल आ जाओ जी, नेक्स्ट सवाल यहाँ देखिए, थर्ड सवाल, थर्ड क्वेश्चन जरा करो। डबल बॉन्ड देखने, अल्फा हाइड्रोजन काउंट करो, अल्फा हाइड्रोजन काउंट करो। सर कैसे? देखो वापस सीख लो बेटा, अल्फा हाइड्रोजन निकालना बड़ा आसान है। क्या करो, ऐसे मेन को हाईलाइट, ये डबल बॉन्ड को हाईलाइट कर दो, ठीक है, ऐसे डबल बॉन्ड को हाईलाइट। अब देखो इस डबल बॉन्ड से कितने कार्बन जुड़े हुए हैं, सर ये जुड़ा हुआ है, सर ये जुड़ा हुआ है, यहाँ देखो दो हाइड्रोजन, यहाँ देखो दो हाइड्रोजन, तो कितने, चार अल्फा हाइड्रोजन, सही है। यहाँ देखो, यहाँ देखो ये मेन, देखो ये अल्फा, ये अल्फा, ये अल्फा, तो यहाँ देखो यहाँ दो, यहाँ दो और यहाँ तीन, तो कितने हो गए, कितने हो गए, सात हो गए, सात हो गए, हाँ जी, तो सात अल्फा हाइड्रोजन। अब बताओ स्टेबल कौन है? जिधर ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन वो स्टेबल, तो ये स्टेबल, तो रिएक्टिव, ये रिएक्टिविटी का ऑर्डर क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा। रिएक्टिविटी का ऑर्डर क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा, सही है। स्टेबल ये, जितने ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन उतनी ज्यादा स्टेबिलिटी, तो रिएक्टिविटी इसकी ज्यादा, ठीक है। चलिए अब ये करिए, ये करिए सर, देखो ये कार्बन डबल बॉन्ड बिल्कुल सही है, ये अल्फा, ये अल्फा, तो यहां तो दो हो गए और यहां तीन हो गए, तो कितने, पांच अल्फा हाइड्रोजन, पांच अल्फा हाइड्रोजन, सही है। अब यहां देखो, ये हाँ ये डबल बॉन्ड बिल्कुल सही है, ये अल्फा, ये अल्फा, ये अल्फा, तो तीन तीन तीन, नौ अल्फा हाइड्रोजन दिख रहे हैं यहाँ पे। तो स्टेबल कौन, ये, तो रिएक्टिव कौन, ये, सही है, सही है या नहीं है, सही है या नहीं है? फटाफट से सेशन को लाइक करो बेटा, अभी आगे नहीं बढ़ेंगे, आगे और सवाल हैं बेटा, आगे नहीं बढ़ेंगे जब तक सेशन को लाइक नहीं हो पाएगा। नहीं है बेटा दीपिका जी, सेशन इतना स्पैम करने से कुछ नहीं होगा, ठीक है। आ जाओ, है ना।
आ जाओ फटाफट से सेशन को लाइक करो। बेटा मुझे समझ में नहीं आता, ये कोई सवाल होता है क्या? कोई बच्चे हो क्या आप लोग अभी तक? हाँ, ये कोई सवाल होता है कि sir is this enough for NEET? नहीं है भैया, ये ये आप लोगों की छठी कक्षा में पूछी जाती हैं चीजें, ये छठी कक्षा में पूछी जाती हैं चीजें, आप लोगों को छठी कक्षा का भी नहीं आता है, नहीं है ये इनफ फॉर neet. ठीक है, खुश, हैप्पी? पता नहीं भाई साहब ये कहाँ से डाउट आ जाते हैं, गजब है भाई, गजब गजब। ऐसे ही तुम तुम ऐसे ही करते रहोगे, इस दिन इनफ फॉर neet, आज ये स्ट्रीम में, कल दूसरी स्ट्रीम में, फलाना टीचर के पास, ढिमका टीचर के पास, तुम बेटा ऐसे ऐसे जाते रहोगे। फिर तुम्हारे पास जो neet में बेटा दो या तीन महीने बचेंगे, फिर तुम्हें लगेगा अरे सर अब क्या करें, अब क्या करें, अब कुछ नहीं बेटा, ट्वेंटी फोर नहीं ट्वेंटी फाइव की तैयारी स्टार्ट करिए। ठीक है, आ जाइए बेटा, आ जाइए। अब यहाँ देखो ये जबरदस्त सवाल है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखो डबल बॉन्ड भी है, यहाँ पे देखो ट्रिपल बॉन्ड भी है, मतलब यहाँ पे तो एक पाई बॉन्ड हो गया, डबल बॉन्ड है तो यहाँ पे हो गया एक पाई बॉन्ड। ठीक है, ठीक है, यहाँ पे कितने पाई बॉन्ड है, दो पाई बॉन्ड है, यहाँ पे दो पाई बॉन्ड। ठीक है, अब देखिए सवाल में क्या बोल रहा है, सवाल में बोल रहा है, सवाल में बोल रहा है हाइड्रोजन है लेकिन एक्सेस में, एक्सेस में मतलब बहुत सारा हाइड्रोजन है, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। अब यहाँ पे बताइए, यहाँ पे बताओ, क्या यहाँ पे एक पाई बॉन्ड? हाँ। क्या यहाँ पे दो पाई बॉन्ड? हाँ। तो बेसिकली कितने पाई बॉन्ड है पूरे मॉलिक्यूल में? तीन पाई बॉन्ड। तो यहाँ पे कितने मॉलिक्यूल आएंगे हाइड्रोजन के? तीन मॉलिक्यूल आएंगे। मैंने आपको बताया था ना कि जितने पाई बॉन्ड उतने उतने हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल। तो कितने हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल आएंगे? तीन। इन पाई बॉन्ड पे जाके जुड़ जाएंगे, तो जुड़ जाएंगे तो देखो ऐसा बन जाएगा आपका, देखो देखो बन जाएगा या नहीं बन जाएगा? बिल्कुल बन जाएगा। सारे पाई बॉन्ड उड़ गए, सारे पाई बॉन्ड क्या कर गए? उड़ गए। क्यों? जाके हाइड्रोजन जाके ऐड हो गया उन पे। सही है सर। लेकिन अगर सवाल में ये बोल रखा है कि एक ही इक्विवेलेंट है आपके पास हाइड्रोजन का, मतलब एक ही मोल है, मतलब एक ही मोल है आपके पास हाइड्रोजन का, तो अब आप लोग खुद बताइए ये एल्कीन है ये एल्काइन है, कहां जाएगा? एक ही, एक ही मोल है, कहां ऐड करोगे? एल्कीन पे करोगे या एल्काइन पे करोगे? तो पहला पॉइंट क्या था देखो, रिएक्टिविटी एल्काइन की ज्यादा है, तो मतलब कहां जाएगा? यहां पे एक जो हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल है यहां जाएगा, कहां जाएगा? यहां जाएगा, यहां जाएगा। तो यहां पे जो आपके दो पाई बॉन्ड है, एक पाई बॉन्ड पे जाके एक हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल ऐड हो जाएगा, तो ऐसा कुछ आपका कंपाउंड बन जाएगा। देखो ऐसा कुछ आपका कंपाउंड बन जाएगा। और यहाँ पे देखो हाइड्रोजन ऐड, यहाँ पे देखिए हाइड्रोजन ऐड, देखो देखो हाइड्रोजन ऐड हो गया, देखो यहाँ पे कितने पाई बॉन्ड थे, दो पाई बॉन्ड, तो अब कितना बचा, एक ही, तो एक पाई बॉन्ड पे क्या हुआ, हाइड्रोजन ऐड। तो कहाँ गया हाइड्रोजन? अगर देखो एक्सेस में था तो, तो हमारे पास खूब सारा है, तो सब जगह लेके जाओ भाई साहब को, सब जगह लेके जाओ, सब जगह भाई साहब गए और सब जगह भाई साहब जुड़ गए। लेकिन भाई साहब बोल रहे हैं हमारे पास एक ही मोल है, तो कहाँ लेके जाओगे, एल्काइन पे लेके जाओ। ठीक है, ठीक है या नहीं है, ठीक है या नहीं है, सही है सर, सही है सर। आ जाओ नेक्स्ट प्रिपरेशन, हाइड्रोजनेशन हो गई रिएक्शन, नेक्स्ट प्रिपरेशन आ जाओ, रिडक्शन ऑफ एल्काइल हैलाइड्स। आ जाओ, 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 आ जाओ। यहाँ देखिए रिडक्शन ऑफ एल्काइल हैलाइड क्या होते हैं बेटा, एल्काइल हैलाइड, एल्काइल हैलाइड होते हैं आपके सी एक्स। एक्स कौन है बेटा, एक्स कौन है बेटा, एक्स कौन है बेटा, कौन है, हेलोजन है। ठीक है, एक्स कौन है, हेलोजन है। ठीक है, जैसे सर, जैसे sir carbon fluorine, carbon chlorine, carbon bromine, carbon iodine, इनकी बात कर रहे हैं, एल्काइल हैलाइड्स इनकी बात कर रहे हैं। क्या बैलेंस क्या ज्यादा हो गई, क्या हो गया, अच्छा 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 अच्छा, हाँ तो ठीक है ना, हाइड्रोजन हटा दो, अरे कोई दिक्कत नहीं है, हाइड्रोजन हटा दो यहाँ से, हाइड्रोजन हटा दो, हाँ हाँ वैलेंसी ज़्यादा हो गई थी ये, अब ठीक है, अब ठीक है, ठीक है यार। अरे इतनी, इतनी ऐसी बातों के लिए सेंटी मत हुआ करो, ऐसी बातों के लिए सेंटी मत हुआ करो। एक हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल क्या हो गया, ऐड हो गया। ठीक है, ठीक है, ठीक है सर, ठीक है, आ जाओ। ठीक है सर, अब क्या करना है, रिडक्शन करना है एल्काइल हैलाइड्स का, रिडक्शन करना है एल्काइल हैलाइड का। सर कैसे होगा, यहाँ पे देखिए बेटा कैसे होगा, यहाँ पे देखिए, जैसे सपोज करो ये है C H three C L, कौन है, C H three C L. ठीक है, अब सुनिएगा ध्यान से, एरो के ऊपर क्या लिखा है, हाइड्रोजन आया और जिंक और एसिडिक कंडीशन के साथ आया। क्या है, एसिडिक कंडीशन है, जिंक है और हाइड्रोजन है। अब क्या होगा, रिडक्शन होगा। रिडक्शन में सिंपली क्या होगा, यहां से क्लोरीन को बोलो तुम निकलो, क्लोरीन को बोलो तुम निकलो, ये जो हैलोजन है इसको बोलो तुम निकलो, इसकी जगह कौन आ जाएगा, हाइड्रोजन आ जाएगा, इसकी जगह कौन आ जाएगा, हाइड्रोजन आ जाएगा। कुछ नहीं करना है, हैलोजन को बोलना है टाटा बाय बाय, हाइड्रोजन को बोलना है तुम लग जाओ, तुम लग जाओ। ठीक है सर। सर एक और सवाल, सर एक और सवाल, एक और सवाल, यहां देखिए, टे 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 टे, यहाँ देखो।
क्या करो, क्या करो, क्या बनेगा, क्या बनेगा? इसको बोलो निकलो, घर निकलो बेटा, तुम पहली फुर्सत में घर निकलो। तो ब्रोमीन घर निकल रहा है, इसकी जगह कौन आ जाएगा? हाइड्रोजन। इसकी जगह कौन आ जाएगा? हाइड्रोजन। कौन आ जाएगा? हाइड्रोजन आ जाएगा, ठीक है। इसकी जगह कौन आ जाएगा? हाइड्रोजन आ जाएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है सर, ठीक है सर। अब यहाँ देखिए और सवाल करते हैं, ऐसे थोड़ी ना बेटा, और सवाल करेंगे। ओए होए होए सर, खूब सारे सवाल। चलो ये करो, क्या बनेगा, क्या बनेगा? करिए, करते हुए चलो बेटा, करते हुए चलो। क्या बनेगा? कुछ नहीं। अब सर क्या हमारे पास दो हेलोजन है इस बार? हाँ। क्या हमारे पास दो हेलोजन है? हाँ। तो दोनों के दोनों हेलोजन को निकालो, दोनों हेलोजन निकालो और उसकी जगह क्या लगा दो? हाइड्रोजन। तो सिंपली ये बन जाएगा। अच्छा हाँ, साथ में प्रोडक्ट बनेंगे। देखो बाय प्रोडक्ट की मैं बात नहीं कर रहा, मैं यहाँ पे मेन प्रोडक्ट लिख रहा हूँ। कुछ बच्चे लिख रहे हैं सर बाय प्रोडक्ट भी तो बनेंगे, बाय प्रोडक्ट बनेंगे, बाय प्रोडक्ट बनेंगे, लेकिन यहाँ पे मेन प्रोडक्ट हम लोग लिख रहे हैं। अब यहाँ पे देखो, जैसे देखो कितने क्लोरीन है, तीन क्लोरीन। कितने क्लोरीन है? तीन क्लोरीन। तो तीनों क्लोरीन को बाहर निकालो और उसकी जगह क्या लगा दो? हाइड्रोजन लगा दो। उसके जगह क्या लगा दो? हाइड्रोजन लगा दो। तो यहाँ पे देखो ये बनेगा, सही है, देखो सही है या नहीं है? सही है सर, सही है नहीं है? सही है, <clears throat> ठीक है, बिल्कुल सही। ये आप लोगों का रिडक्शन हो गया एल्काइल हैलाइड्स का। एक और रिएक्शन है, नेम रिएक्शन, कौन सी? वुड्स रिएक्शन। अब ये जबरदस्त है, देखिएगा वैसे वुड्स रिएक्शन, ठीक है। टूलीन, ये टूलीन है, ये टूलीन दिख रहा है तुम्हें, ये टूलीन दिख रहा है, पकड़ लो बेटा, जो जो टूलीन बोल रहा है ना पकड़ लो इन लोगों को, इन लोगों को बेटा आज घर नहीं जाने देंगे। ये टूलीन दिख रहा है तुम्हें? अरे टूलीन ये होता है, देखो फ्री चैट है, ये होता है टूलीन, है ना। अंदर बेंजीन होती है, अंदर पाई बॉन्ड होते हैं, अंदर पाई बॉन्ड होते हैं, ठीक है। मैं बताऊं, सुनो सुनो यार, देखो यार, ये ऐसी हरकतें नहीं करो यार, ठीक है, ऐसी हरकत देखो, फ्री, चैट फ्री है, है ना, यहाँ पे चैट सेक्शन में लिखना बिल्कुल फ्री है, कोई दिक्कत की बात नहीं, कोई पैसा नहीं लिया जाता है आपसे। अपने आप दिल की जितनी बातें हैं आप चैट सेक्शन में कर सकते हो, करते आप देखते ही हो बेटा, है ना, लोग आते हैं अपने प्यार इजहार करके चले जाते हैं यूट्यूब की चैट में, है ना, है ना। तो आप लोग भी बिल्कुल कर सकते हो, है ना, प्यार इजहार करना चाहो वो भी कर सकते हो, इसको, इसको टूलिन बोलना चाहो तो वो भी बोल सकते हो, आपकी मर्जी है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन, लेकिन थोड़ा टीचर के पर्सपेक्टिव से समझिए, कोई बच्चा उसको टूलिन बोलेगा तो टीचर को कैसा लगेगा यार, है ना। ऐसा ऐसे मत करो यार प्लीज, है ना, ऐसा मत करो, ठीक है। थोड़ा तो यार, थोड़ा तो यार रहम खाया करो टीचर पे, ठीक है।
ठीक है, ठीक है, है ना। आ जाओ, वुड्स रिएक्शन सर क्या होती है सर वुड्स रिएक्शन? ठीक है, आप करोगे क्या ऐसी हरकतें? ऐसी हरकतें नहीं करोगे ना, इसको टूलिन नहीं बोलोगे ना, पक्की बात? पिंकी प्रॉमिस कर दो बेटा चैट सेक्शन में, पिंकी प्रॉमिस कर दो, ठीक है, ठीक है। आज आज वुड्स रिएक्शन सर क्या होती है वुड्स रिएक्शन, यहाँ देखिए क्या होती है वुड्स रिएक्शन। ये भी आप लोग एल्काइल हैलाइड पे लगाते हो, किस पे लगाते हो? एल्काइल हैलाइड पे। मतलब सपोज करो ये आर एक्स है, एक्स क्या है? हैलोजन है, ठीक है, एक्स क्या है? हैलोजन है, ठीक है। इसके ऊपर हमने क्या डाला? हमने डाला सोडियम और हमने डाला ड्राई ईथर। क्या डाला? सोडियम और ड्राई ईथर। सबसे पहला सवाल ये पूछेगा कि ये ड्राई ईथर क्या है। सबसे पहला सवाल ये पूछेगा ये ड्राई ईथर सर किस लिए होता है? ये आपका सॉल्वेंट की तरह होता है। क्या होता है? ड्राई ईथर आपका सॉल्वेंट की तरह बिहेव करता है। सबसे पहली बात तो ये समझो, ठीक है सर। अच्छा सर कैसे करनी है ये रिएक्शन, मैं आपको सीधा सीधा ट्रिक बताऊंगा। आप क्या करो, यहां से बॉन्ड तोड़ो। जैसे देखो आर एक्स है ना, हाँ, आप क्या करो यहां से बॉन्ड तोड़ो। क्या करो, यहां से बॉन्ड तोड़ो। देखो तोड़ो जरा बेटा, तोड़ो जरा बेटा, और क्या बना दो? फ्री रेडिकल बनाओ। आपको क्या बनाना है? फ्री रेडिकल। मतलब ये जब बॉन्ड टूटेगा तो क्या बनेगा? आर डॉट बनेगा, हाँ जी, और एक्स डॉट बनेगा, ठीक है। क्या बन गया? आर डॉट बन गया, फ्री रेडिकल बन गया। देखो फ्री रेडिकल बन गया, बिल्कुल बन गया, बिल्कुल बन गया। अब ऐसे कितने होंगे सर? लाखों होंगे। अरे यार ये जो आर एक्स मॉलिक्यूल है ये कोई एक मॉलिक्यूल थोड़ी ना है। आप कोई कंटेनर, कोई आ, कहीं पे आप जब यहाँ पे रिएक्शन करवाओगे तो वहां पे बेटा लाखों मॉलिक्यूल होंगे, उसके करोड़ों मॉलिक्यूल होंगे, तो ये करोड़ों बनेंगे, आर डॉट करोड़ करोड़ों बनेंगे। तो एक आर डॉट दूसरे आर डॉट के साथ क्या कर लेता है? जुड़ जाता है और क्या बना लेता है? रा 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 आर आर। क्या बना लेता है? आर आर. एक आर डॉट आया, एक आर डॉट आया, जुड़ गए बेटा, तो क्या बन गया? आर आर। क्या बन गया? आर आर। तो यहाँ पे क्या बनता है आपका? आर आर बनता है। ये आर आर ही क्या है? एल्केन है ना बेटा। अभी एग्जांपल दिखाऊंगा तो और ज्यादा क्लियरिटी होगी। ये एल्केन है, ठीक है, और इस सोडियम के साथ ये हैलोजन चले जाता है और क्या बना लेता है? एन ए एक्स। क्या बना लेता है? एन ए एक्स, ठीक है सर। कैसे सर? यहां देखो बेटा, यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो। जैसे सपोज करो C S three C L है, ठीक है, इसमें डाला सोडियम और ड्राई ईथर, तो यहाँ पे देखो क्या होगा, यहाँ पे देखिए क्या होगा, यहाँ पे बॉन्ड तोड़ो, ये वाला बॉन्ड तोड़ो। जैसे ये वाला बॉन्ड तोड़ोगे तो क्या बनेगा? ये बनेगा सी एस थ्री डॉट बनेगा, हाँ जी सर, सी एल डॉट भी बनेगा, उसको छोड़ो, हम तो इससे कंसर्न्ड है। सी एस थ्री डॉट बना, हाँ, ऐसे कितने बनेंगे सर? लाखों। एक और बना दो। अब क्या कर दो बेटा? जोड़ दो। क्या कर दो बेटा? जोड़ दो। तो यहाँ पे देखो ये बनेगा।
प्लस साथ में NaCl तो बनेगा, ये तो बाय प्रोडक्ट है, ये बाय प्रोडक्ट है, ये बन गया एल्केन। बताओ बना सर, बना सर, बिल्कुल बना। अब यहाँ देखो, जैसे यहाँ बताओ क्या बनेगा, यहाँ बताइए क्या बनेगा, रा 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 रा, कुछ नहीं, यहाँ से बॉन्ड तोड़ो, यहाँ से बॉन्ड तोड़ो, जैसे आप बॉन्ड तोड़ोगे तो ये बनेगा C H three C H two dot. ऐसे कितने बनाओ, लाखों बनाओ, लाखों बनाए तो सर ये बना दिए सर। अब क्या कर दो बेटा, जोड़ दो, ये डॉट ये डॉट जोड़ दो, डॉट डॉट जब जुड़ेंगे तो क्या बनेगा, बॉन्ड बन जाएगा इन दोनों के बीच में। मैं बाय प्रोडक्ट नहीं बना रहा हूं, मैं केवल मेन प्रोडक्ट बनाते हुए चल रहा हूँ, ठीक है। तो ये क्या बन गया, ब्यूटेन बन गया। क्या बन गया, ब्यूटेन बन गया। हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ सर, हाँ सर। अब यहाँ देखो, अब यहाँ देखो, जैसे ये देखो, ये बनाओ, बनाते हुए चलो जरा, ला रा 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 रा, कौन से कौन से गाने की ट्यून है ये? चलो ये करिए, ये करिए, कुछ नहीं, फ्री रेडिकल बनाओ, दो फ्री रेडिकल बनाओ, जोड़ दो, थप्पा अब्बा डब्बा थप्पा। यहाँ देखो, यहाँ पे बॉन्ड तोड़ो, बॉन्ड तोड़ो, क्या बनेगा, डॉट बनेगा। ऐसा एक और डॉट बनाओ, ऐसा एक और डॉट बनाओ, क्या कर दो बेटा, जोड़ दो, क्या कर दो, जोड़ दो, जोड़ दो, जोड़ दो, देखो जोड़ दो, देखो जोड़ दिया, दोनों के बीच में क्या कर दो, बॉन्ड बना दो, दोनों के बीच में बॉन्ड बना दो, ठीक है सर। अब यहाँ देखो, अब यहाँ देखो, यहाँ पे बॉन्ड तोड़ो बेटा, बॉन्ड तोड़ो बेटा, बॉन्ड तोड़ो, बॉन्ड तोड़े तो ये देखो बॉन्ड तोड़ा, ये देखो ये बनेगा फ्री रेडिकल, ये बनेगा फ्री रेडिकल। हाँ ऐसे ही एक और फ्री रेडिकल बनाओ, देखो ये बनेगा, बिल्कुल। क्या कर दो बेटा, अब्बा डब्बा जब्बा, जोड़ दो बेटा, जोड़ दो बेटा, जोड़ दे, जोड़ दे, देखो जोड़ दिया, सही है। दोनों के बीच में बॉन्ड बना दिया बेटा, दोनों के बीच में बॉन्ड बना दिया, दोनों के बीच में बॉन्ड बना दिया, ठीक है, ठीक है, ठीक है सर। अब ध्यान से सुनो, अब ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो। ये एल्केन बना, हाँ। क्या ये सिमेट्रिकल, देखो एक दो तरीके के एल्केन होते हैं, एक होता है सिमेट्रिकल, एक होता है अनसिमेट्रिकल। सिमेट्रिकल होता है जिसमें इवन नंबर ऑफ कार्बन होते हैं। तो क्या ये आपको सिमेट्रिकल एल्केन दिख रहा है? इवन नंबर ऑफ कार्बन है, देखो इसके अबाउट सिमेट्री भी दिख रही होगी, इसके अबाउट सिमेट्री भी दिख रही होगी, ये और ये सिमेट्रिक है ना इसके अबाउट। हाँ ये भी क्या है, सिमेट्रिकल एल्केन। देखो जैसे देखो इवन नंबर ऑफ कार्बन है, इसके अबाउट सिमेट्री भी है, ये भी आपको सिमेट्रिकल दिख रहा है, देखो इवन नंबर ऑफ कार्बन एक दो तीन चार पांच छह, और इस इसके अबाउट सिमेट्री भी दिख रही होगी, दिख रही है सर। ये भी इवन नंबर ऑफ कार्बन है, इसके अबाउट आपको सिमेट्री दिख रही है, बिल्कुल सही। तो एक सवाल मन में उठता है, है ना, मन में दिमाग दिमाग में एक तूफान उठता है ये इतने सारे एग्जाम्पल देख के कि क्या वुड्स रिएक्शन से हम सिमेट्रिकल एल्केन ही बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखो कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं, क्या बोल रहा है। सबसे पहली बात कि Wurtz reaction is used to prepare symmetrical alkane, सही बात है। सिमेट्रिकल एल्केन से आप वुड्स रिएक्शन से सिमेट्रिकल एल्केन आप लोग बना सकते हो, ठीक है। अच्छा यहाँ पे देखो नेक्स्ट पॉइंट क्या बोल रहा है, C H four can not be prepared by Wurtz, सही बात है, सही बात है। देखो सबसे छोटा एल्काइल हैलाइड आपने कौन सा लिया था, यहां देखिए सबसे छोटा एल्काइल हैलाइड लिया था आपने C H three C L, इससे छोटा एल्काइल हैलाइड कुछ होगा क्या, एक कार्बन से भी कम कुछ हो सकता है क्या, नहीं हो सकता। तो सबसे छोटा एल्काइल हैलाइड आपने ये लिया। जब सबसे छोटे एल्काइल हैलाइड से आपने क्या बनाया, ईथेन बनाया, तो मीथेन तो कभी बन ही नहीं सकता भैया, मीथेन तो कभी बन ही नहीं सकता, सही बात है सर। तो यहां पे देखो methane can not be prepared, methane can not be prepared, ठीक है ठीक है। तो क्या समझे हम, सिमेट्रिकल एल्केन बनते हैं वुड से, मीथेन नहीं बनता। अब सर अनसिमेट्रिकल बताओ, अनसिमेट्रिकल कौन से हो गए, ऑड इलेक्ट्रॉन। अनसिमेट्रिकल एल्केन कौन होते हैं, अनसिमेट्रिकल एल्केन कौन हो गए, कौन हो गए, ऑड नंबर ऑफ कार्बन वाले, ऑड कार्बन वाले, ऑड कार्बन वाले। अब देखो स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, ध्यान से समझ जा। Unsymmetrical alkane can also be prepared but their yield is poor, efficiency poor है। देखो अनसिमेट्रिकल एल्केन भी आप वुड्स से बना सकते हो, लेकिन उनकी एफिशिएंसी क्या रहेगी, पुअर रहेगी। कैसे सर, जरा सवाल करवाओगे तो और ज्यादा मजा आएगा। अब यहां देख, यहां देख माय हीरो हीरा लाल, यहां देख माय हीरो हीरा लाल, यहां देख, ये बनाया सोडियम, ये बनाया ड्राई ईथर। देखो सबसे पहली बात तो वुड्स है, क्या वुड्स नजर आ रही है, आ रही है सर, सोडियम भी है, ड्राई ईथर भी है, एल्काइल हैलाइड्स भी। क्या करो, बॉन्ड तोड़ो, फ्री रेडिकल बनाओ, ये बॉन्ड तोड़ो और ये वाला बॉन्ड तोड़ो, क्या करो, फ्री रेडिकल बनाओ। तो देखो क्या ये फ्री रेडिकल बनेगा, हाँ जी सर। क्या ये फ्री रेडिकल बनेगा, हाँ जी सर, हाँ जी सर। देखो अब चांसेस क्या क्या हैं ये देखिए, क्या ये फ्री रेडिकल खुद से ही भिड़ सकता है? बिल्कुल भिड़ सकता है बेटा, ये भी लाखों करोड़ होंगे, ये भी लाखों करोड़ होंगे, तो चांस तो ये है ना कि ये खुद से ही भिड़ जाए, खुद के ही फ्री रेडिकल से भिड़ जाए। तो ये अगर खुद के फ्री रेडिकल से भिड़ेगा तो क्या ऐसा ये बनाएगा, C H three C H three ये बनाएगा। देखो क्या बन गया, सिमेट्रिकल बना। हाँ सर, चांस ये भी है कि ये भाई साहब खुद के मॉलिक्यूल से बढ़ जाए, बिल्कुल ये भी करोड़ों हैं, तो साथ में ये भी बनेगा, देखो साथ में ये भी बनेगा, देखो ब्यूटेन। ये भी कौन है? सिमेट्रिकल है, बिल्कुल सही बात है। और एक चांस ये भी है कि ये क्या कर ले, क्रॉस कर ले, कि ये आके इससे बढ़ जाए, ये भी तो, ये भी तो पॉसिबिलिटी है, क्रॉस भी तो पॉसिबिलिटी है। तो साथ में क्या बनेगा, साथ में क्या बनेगा, प्रोपेन बनेगा। साथ में क्या बनेगा, प्रोपेन बनेगा। अब यहां पे देखो ये कितने कार्बन है, अब यहां पे देखिए कितने कार्बन है, देखिए यहाँ पे ये कितने कार्बन है, यहाँ पे तीन कार्बन है। तो ये जो बना है आपका, ये है आपका अनसिमेट्रिकल एल्केन। क्या है? अनसिमेट्रिकल एल्केन। तो अगर सपोज करो मैं प्रोबेबिलिटी बराबर मानता हूं, मैं, मैं बोलता हूं बराबर इक्वल प्रोबेबिलिटी है, तो कितने प्रोडक्ट बने? तीन, एक, दो, तीन। तो ये वन बाय थ्री बनेगा। प्रोबेबिलिटी की बात करें तो ये वन बाय थ्री, ये वन बाय थ्री और ये वन बाय थ्री। तो एफिशिएंसी कम हो गई या नहीं हो गई? हाँ सर। आप, आप, आपके मूड में क्या आया, आपके मन में आया, आपके मन में आया कि सर मैं आ, प्रोपेन बनाऊंगा या फिर मैं प्रोपेन, प्रोपेन बनाऊंगी वुड्स से। आप बना तो सकते हो, देखो प्रोपेन बना है, आप बना सकते हो या नहीं बना सकते? बना सकते हो, बना सकते हो, लेकिन बेटा तैंतीस परसेंट ही एफिशिएंसी है, वन बाय थ्री है केवल, one by three, one by three, क्योंकि इसके साथ में आपको और भी प्रोडक्ट मिलेंगे, तो एफिशिएंसी क्या हो जा रही है, कम हो जा रही है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या आप प्रोपेन वुड्स से बना सकते हो, हाँ या ना? हाँ, आंसर इज यस, बन रहा है देखो। लेकिन क्या समझदारी है बनाना? नहीं, क्योंकि एफिशिएंसी कम है, क्योंकि एफिशिएंसी कम है। ठीक है, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही सर, ये चीज समझ में है। अब यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे देखिए, ठीक है, अब यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे देखिए, इंट्रामोलिकुलर वुड्स। अब क्या होती है इंट्रामोलिकुलर वुड्स? इंट्रामोलिकुलर का मतलब ही होता है विद इन द मॉलिक्यूल, है विद इन द मॉलिक्यूल। मतलब सर यहाँ पे समझिएगा, यहाँ पे समझिएगा, यहाँ पे समझिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। इंट्रामोलिकुलर वुड्स हमको कब करनी है? हमको तब करनी है when product is very stable. अगर प्रोडक्ट जबरदस्त स्टेबल है, प्रोडक्ट जबरदस्त स्टेबल है तो इंट्रामोलिकुलर वुड्स कर देना, इंट्रामोलिकुलर वुड्स कर देना। कैसे सर, एग्जाम्पल बताओगे तब हमको और ज्यादा समझ में आएगा। यहां देख बेटा, my hero Hira Lal in the chat section, यहां देख, यहां देख, सोडियम और ड्राई ईथर। अब यहां देखो वुड्स दिख गई, <clears throat> वुड्स दिखी या नहीं दिखी? दिखी सर। सोडियम ड्राई ईथर है, एल्काइल हैलाइड है। आप क्या करो, बॉन्ड तोड़ो, यहां से बॉन्ड तोड़, यहां से बॉन्ड तोड़, ठीक है, यहां से बॉन्ड तोड़। तो यहां पे देख, क्या ये बनेगा, क्या ये बनेगा?
यहाँ डॉट आ जाएगा, यहाँ डॉट आ जाएगा, ठीक है। ये आ गया, ये डॉट डॉट आ गया, ये डॉट डॉट आ गया, ये डॉट डॉट आ गया। अब देखो यहाँ पे दो केसेस हैं, अब सुनना ध्यान से, ये दो केसेस हैं। एक तो ये डॉट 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 बोल रहे हैं कि आपस में ही जुड़ जाते हैं, सुनना ध्यान से, सुनना हीरो हीरा लाल, ये डॉट आपस में बात कर रहे हैं यार, आपस में ही जुड़ जाते हैं ना, क्यों बाहर वाले को बुलाएं, इंट्रामोलिकुलर कर लेते हैं, आपस में ही जुड़ जाते हैं, आपस में ही जुड़ जाते हैं। तो अगर ये आपस में जुड़ेगा तो इस तरीके का कंपाउंड बनाएगा, देखो इस तरीके का कंपाउंड बनाएगा, देखो देखो, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। दूसरा केस क्या हो सकता है, दूसरा केस क्या हो सकता है, ये तो इंट्रामोलिकुलर है, जब इसने विद इन द मॉलिक्यूल कर दिया, इंट्रामोलिकुलर है जब इसने विद इन द मॉलिक्यूल कर दिया। ये बोल रहा है दूसरा केस भी हो सकता है, सपोज कर ऐसा जैसे आप सबके साथ कर रहे थे, ऐसे लाखों मॉलिक्यूल बनेंगे, तो ऐसे दो बना दो, दो बना दो, देखो दो बना दिए, और इनको जोड़ दो, इनको जोड़ दो, इनको जोड़ दो, ये भी तो बन सकता है। तो ये एक मॉलिक्यूल, ये एक मॉलिक्यूल, इंटरमॉलिक्यूलर, इंटरमॉलिक्यूलर। तो देखो ये क्या बनेगा, ये क्या बनेगा, ये बनेगा, देखो ऐसे बनेगा, देखो ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ये बनेगा। दिस इज इंटरमॉलिक्यूलर. दो मॉलिक्यूल हमने लिए, दो मॉलिक्यूल हमने लिए, ये तो हमने विद इन द मॉलिक्यूल करा दिया था, अरे ये तो हमने इन दोनों को ही जोड़ दिया, तो within the molecule, this is intermolecular. अब आप बताओ कौन सा बनेगा, अब आप बताइए कौन सा बनेगा, कौन सा बनेगा, अब आप बताओ कौन सा बनेगा। देखो when product is very stable तो इंट्रामोलिकुलर कौन सा बनेगा, इंट्रा या इंटर? अरे भाई ये एरोमेटिक है चचा, ये एरोमेटिक है, तो ये बहुत स्टेबल है, very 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 stable, तो ये बनेगा, ये नहीं बनेगा, काट दो इसे, काट दो इसे। कौन सा बनेगा, इंट्रा बनेगा। क्यों? क्योंकि बहुत स्टेबल बन रहा है, एरोमेटिक है। तो अगर प्रोडक्ट स्टेबल है तो आपका इंट्रामोलिकुलर बनेगा, आपका इंट्रामोलिकुलर बनेगा। समझे? समझे? एक बार थम्स अप दे दो चैट सेक्शन में कि हाँ जी सर समझ गए। थम्स अप दे दीजिए एक बार चैट सेक्शन में, हाँ जी सर समझ गए। क्लियर हुआ चीज? क्लियर हुआ चीज? बताओ बताओ। अरे ये एरोमेटिक है, देखो मैं वापस से रिपीट कर रहा हूं, मैं वापस से रिपीट कर रहा हूं, ये एरोमेटिक है। मैं आप, मैंने आपको पॉइंट क्या दिया है कि जब प्रोडक्ट स्टेबल बनेगा तो, तो इंट्रामोलिकुलर बनाना, तो इंट्रामोलिकुलर वाला प्रेफर करा क्योंकि वो एरोमेटिक बना, क्योंकि वो स्टेबल बना, क्योंकि वो स्टेबल बना, ठीक है।
ठीक है सर, एक और पॉइंट यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, एक और पॉइंट यहाँ पे देखिए, देखो देखो ये जो वुड्स रिएक्शन होती है ना, इसको हम लोग बेटा एक और नाम देते हैं। क्या नाम देते हैं सर, है ना, इस वुड्स को मैं क्या नाम दूं, क्या नाम देते हैं बेटा, कपलिंग रिएक्शन। क्या नाम देते हैं बेटा, कपलिंग रिएक्शन भी देते हैं। सर क्यों सर कपलिंग रिएक्शन क्यों? क्योंकि देखो जोड़े बन रहे हैं, जोड़े बन रहे हैं, देखो ये आर आया, ये आर आया, क्या करेंगे, जोड़े बन गए। यहाँ देखो, यहाँ देखो, यहाँ सी एस थ्री डॉट आया, यहाँ सी एस थ्री डॉट आया, क्या बन गए, जोड़े बन गए। ये डॉट, ये डॉट, जोड़े बन गए। क्या होती है, कपलिंग रिएक्शन होती है। क्या होती है, कपलिंग रिएक्शन होती है। ठीक है, अब देखो यहाँ क्या बोल रहा है, यहाँ क्या बोल रहा है, यहाँ क्या बोल रहा है, if alkyl halide is three degree, sir three degree alkyl halide क्या होता है, ये सपोज करो ये होता है, ये होता है sir three degree alkyl halide, three degree alkyl halide, then disproportionation reaction, इसका मतलब वुड्स नहीं होगी। Three degree alkyl halide Wurtz नहीं दिखाता है, थ्री डिग्री एल्काइल हैलाइड वुड्स नहीं दिखाता है, no Wurtz reaction, no coupling, no जोड़ा जोड़ी, है ना, नो जोड़ा जोड़ी बेटा, नो कपलिंग रिएक्शन, कोई कपलिंग रिएक्शन नहीं करनी है आपको। क्या करना है, डिस्प्रोपोर्शनेशन करना है। कैसे करना है वो मैं बता रहा हूं, पहले तो ये समझो, थ्री डिग्री एल्काइल हैलाइड है तो वुड्स नहीं होगा, थ्री डिग्री एल्काइल हैलाइड है तो वुड्स नहीं होगा। क्या होगा सर, क्या होगा, कुछ तो होगा, बिल्कुल होगा बेटा, कुछ तो होगा, कुछ तो होगा। सोडियम ड्राई ईथर, यहाँ पे देखिए कुछ तो होगा, बिल्कुल होगा। यहाँ देखो, देखो क्या होगा, क्या होगा, यहाँ पे कुछ नहीं, आपको डिस्प्रोपोर्शनेशन करना है। यहाँ पे देखो पहले ये जो हेलोजन है इसको बाहर निकालो, हेलोजन है इसको बाहर निकालो। यहाँ देखो, यहाँ आपका हेलोजन है, इसको निकालो बाहर, और क्या बनाओ इसकी जगह, हाइड्रोजन लगाओ। इसकी जगह क्या लगाओ, हाइड्रोजन लगाओ। यहाँ देखो ये हाइड्रोजन लगाया हमने, क्या बना, एक तो एल्केन बना, एक तो क्या बना, एल्केन बना, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। दूसरा क्या बनता है, एल्कीन बन जाता है। देखो दूसरा बन जाता है आपका एल्कीन। देखो ये बहुत टिपिकल केस है, बहुत टिपिकल केस है, लेकिन हम लोगों को पढ़ना है, हमको सारे केसेस करना है। तो ये कौन बना, एल्कीन। ये कौन बना, एल्कीन। आप देखो इस रिएक्शन में क्या जोड़ा जोड़ी हुए हैं क्या कुछ, क्या कुछ जोड़ा जोड़ी हुए हैं, कुछ कुछ मॉलिक्यूल आके जुड़े हैं? नहीं। वुड्स हुई है? नहीं। कपल बने हैं? नहीं। क्या बना है, एक एल्केन, एक एल्कीन। एल्कीन यहाँ पे डबल बॉन्ड आ गया, देखो यहाँ डबल बॉन्ड।
सर माइक में कुछ बज रहा है, माइक में नहीं बज रहा है बेटा, हमारी छत पे चल रहा है कंस्ट्रक्शन। तो अब मजदूर को आ गया गुस्सा, उसको वो ठोकम ठाके कर रहा है, ठीक है। देख लो बेटा, है ना, कई बार सिचुएशन है ना आपके फेवर में नहीं होती है। अभी जैसे मेरे फेवर में नहीं है सिचुएशन पढ़ाना, क्योंकि मेरे घर में इतना काम चल रहा है अभी कंस्ट्रक्शन का, मैं आपको दिखाऊंगा ना तो आप बोलोगे कि सर ये क्या चल क्या रहा है, है ना। तो कंस्ट्रक्शन का ज़बरदस्त काम चल रहा है। तो अब मेरे लिए ईजी पाथ क्या होता, छोड़ देता मैं, नहीं पढ़ाता, यूट्यूब के लिए दो महीने का ब्रेक ले लेता, प्लस और स्पेशल पढ़ाता रहता, यूट्यूब पे दो महीने का ब्रेक ले लेता, है ना। ऐसा कर सकते थे, बिल्कुल कर सकते थे, लेकिन अपनी सिचुएशन से लड़ना पड़ता है, है ना। ऐसे ऐसे ही बेटा आप लोगों की भी सिचुएशन बहुत अलग-अलग तरीके की होगी, उस सिचुएशन से बेटा फाइट करना पड़ता है, तब जाके कुछ चीज हासिल कर पाते हैं, तब जाके कुछ चीज हासिल कर पाते हैं, ठीक है, है ना। सिचुएशन बेटा सबकी अलग-अलग है, आपकी सिचुएशन अलग है, मेरी सिचुएशन अलग है, अलग है कि कोई और एस्पिरेंट होगा तो उसकी सिचुएशन अलग है, लेकिन जो फाइट करेगा वो ही जीतेगा और वो ही अल्टीमेट अपने गोल तक पहुंचेगा। आपका गोल क्या है? neet क्रैक करना, एक अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज में जाना। आपका गोल कब अचीव होगा? जब आप अपने उससे फाइट करोगे, राइट राइट, ठीक है। तो हार नहीं माननी है हम लोगों को, है ना। देखो हार मानना तो बड़ा आसान है ना, हार मानना तो बड़ा आसान है, है या नहीं है बताओ? कुछ नहीं, आज पढ़ना छोड़ देते हैं, आज पढ़ना छोड़ देते हैं, हो गया काम। पर इस तरीके से सिलेक्शन नहीं होगा ना भाई, इस तरीके से सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है। आ जाओ फिटिग रिएक्शन। अब ये कौन है बेटा? ये बेटा वुड्स का भाई, वुड्स का भाई है ये। सर कैसे सर, सर कैसे सर? जैसे सपोज करो ये है, इस बार बेंजीन रिंग है और इस पे लगा हुआ है आपका हेलोजन, इस पे लगा हुआ है हेलोजन, ठीक है। क्या करो, सोडियम डालो, ड्राई ईथर डालो, क्या करेंगे, यहां से बॉन्ड तोड़ो, सेम चीज सेम चीज, यहां से बॉन्ड तोड़े, हाँ बॉन्ड तोड़ो। जैसे ही यहां से बॉन्ड तोड़ोगे तो ये बनेगा, देखो ये बनेगा, देखो ये बन गया। फ्री रेडिकल बना या नहीं बना? बना सर, ठीक है। यहाँ देखो फ्री रेडिकल बना या नहीं बना? बना सर, बना सर। क्या कर दो, दोनों को जोड़ दो, दोनों को जोड़ दो, दोनों को जोड़ दो। तो जैसे ही दोनों को जोड़ोगे तो ये बनेगा, देखो देखो दोनों को जोड़ दो तो ये बनेगा, बिल्कुल सही, आया ना, आया ना, आया ना। तो ये कौन है? फिनाइल। ये कौन है? फिनाइल। तो दो फिनाइल है, हाँ, तो इसको बोलते हैं हम लोग बाइफिनाइल कंपाउंड, बाइफिनाइल कंपाउंड, सही है जी। ये बनता है फिटिग में। बाइफिनाइल कंपाउंड कहाँ बनते हैं बेटा? फिटिग में बनते हैं, ठीक है जी, ठीक है जी, ठीक है जी, बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही है सर। अच्छा ऐसे ही कौन है? वुड्स फिटिग। अब वुड्स फिटिग कौन है बेटा? वुड्स फिटिग कौन है बेटा? वुड्स की दीदी, कौन है बेटा? वुड्स की दीदी। फिटिक थे बेटा वुड्स के भाई, ये है बेटा वुड्स की दीदी, वुड्स की दीदी। अब ये सर कैसे बनेगा, यहाँ देखो, अरे बस है, जान लेगा बच्चे की। C H three C L है सपोज, यहाँ पे सपोज करो ये फिनाइल और यहाँ पे क्लोरीन लगा हुआ, ठीक है। अब इस पे हमने क्या डाला, सोडियम डाला, इस पे हमने क्या डाला, ड्राई ईथर डाला। यहाँ देखो क्या बनेगा, फ्री रेडिकल बनाओ, फ्री रेडिकल बनाओ, है ना, कुछ नहीं, यहाँ से बॉन्ड तोड़ो, यहाँ से बॉन्ड तोड़ो, देखो फ्री रेडिकल बनेगा सी एस थ्री डॉट, यहाँ पे भी फ्री रेडिकल बनेगा, देखो आया ना, फ्री रेडिकल बन गया, हाँ सर फ्री रेडिकल बन गया, हाँ सर। क्या करो, जोड़ दो, क्या करो, जोड़ दो, जोड़ दो, जोड़ दो। यहाँ देखो ऐसा बनेगा, यहाँ देखो ऐसा बनेगा, यहाँ देखिए, यहाँ देखिए, क्या नाम है इसका, क्या नाम है इसका, ये टूलीन है भाई, ये टूलीन है, ये टूलीन है। मुझे ये बताओ क्या यहाँ पे और भी प्रोडक्ट बनेंगे क्या, बताइए, क्या यहाँ पे और भी प्रोडक्ट बनेंगे क्या, क्या यहाँ पे और भी प्रोडक्ट बनेंगे? बिल्कुल बनेंगे। कब? जब ये आपस में कर जाए तो इथीन भी बनेगा, ये खुद से कर जाए तो बाइफिनाइल भी बनेगा। मैंने आपको केवल क्रॉस बना के दिखाया है, मैंने आपको क्रॉस बना के दिखाया है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है जी, ठीक है जी। फटाफट से सेशन को लाइक कर दो कि हाँ जी सर समझ में आ गया, हाँ जी सर समझ में आ गया, हाँ जी सर समझ में आ गया, ठीक है, ठीक है। आज मैं छोड़ दूंगा बेटा, साढ़े ग्यारह से पहले छोड़ दूंगा, बस दस मिनट में मैं आपको छोड़ रहा हूँ, दस मिनट में मैं आपको छोड़ रहा हूँ, ठीक है। Ten more minutes, ten more minutes, ten more minutes, ठीक है। फिर, फिर टाटा बाय बाय, फिर, फिर हम लोग मिलेंगे मंडे को, संडे छुट्टी है आपकी, हम लोग मंडे मिलेंगे ट्वेंटी फोर को, ठीक है, ठीक है। यहाँ आ जाओ एक बार, Kolbe's electrolysis, Kolbe's electrolysis, Kolbe's electrolysis. Sir क्या होती है कोल्बे इलेक्ट्रोलिसिस, क्या होती है कोल्बे इलेक्ट्रोलिसिस? यहाँ पे देखिए, जैसे सपोज करो ये है आपका कार्बोक्सिलिक एसिड, कौन है? कार्बोक्सिलिक एसिड है, ठीक है। एरो के ऊपर क्या क्या होगा? NaOH होगा और इलेक्ट्रोलिसिस होगी। इलेक्ट्रोलिसिस समझते हो क्या होती है इलेक्ट्रोलिसिस? अरे वो इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से रिएक्शन कराते हैं ना, कैथोड होती है, एनोड होती है और इलेक्ट्रिसिटी चला देते हैं, और इलेक्ट्रिसिटी चला देते हैं, ठीक है। तो ये है आपका कार्बोक्सिलिक एसिड, NaOH दिया और इलेक्ट्रोलिसिस ले ली। तो यहाँ पे देखो क्या होता है, यहाँ पे देखो क्या होता है, यहां से बॉन्ड टूटता है।
यहां से बॉन्ड टूटता है, यहां से बॉन्ड टूटता है, और यहां पे क्या बनेगा, ये आर है, ये बन जाता है आर डॉट। ऐसे कितने बनेंगे सर? ऐसे लाखों बनेंगे। कितने बनेंगे? लाखों बनेंगे। तो ऐसा भी आर डॉट आ गया। तो क्या कर दो अब, जोड़ दो। क्या कर दो, जोड़ दो। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो आर आर बन जाएगा, आर आर बन जाएगा, देखो आर आर बन जाएगा, बिल्कुल सही। ये दोनों जोड़ दिया ना, हाँ, वुड्स जैसा दिख रहा है, हाँ, Kolbe electrolysis is exactly same as Wurtz, Wurtz की तरह ही है भाई साहब, वुड्स की तरह ही है, वुड्स की तरह ही है। तो क्या होता है, यहां से बॉन्ड तोड़ा, आर आर जुड़ गया, एल्केन बन गया। साथ में कौन बनता है, सीओ टू भी बनता है। कितने मोल बनते हैं, दो मोल बनते हैं। साथ में क्या बनता है, एच टू भी बनता है, ठीक है। अब ये बात ध्यान रखना, ये दो चीजें कहां बनती है, एनोड पे। कहां बनती है, एनोड पे। और हाइड्रोजन कहां बनता है, कैथोड। तो सबसे पहला तो यही सवाल पूछेगा, सबसे पहला तो यही सवाल पूछेगा कि एनोड पे कौन सी गैस वॉल होती है, तो CO2। कैथोड पे कौन सी होती है, तो H2। ठीक है, ठीक है, समझे सर? सवाल करवाओ सर, सवाल करवाओ। यहां देख जरा, यहां देख जरा, जैसे देख, जैसे ये है, फटाक से बता क्या बनेगा, फटाक से बताओ क्या बनेगा, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो क्या बनेगा। बॉन्ड तोड़ो, यहां से बॉन्ड तोड़ो, यहां से बॉन्ड तोड़ो, यहां से बॉन्ड तोड़ो, तो क्या बनेगा, सी एस थ्री डॉट। ऐसा बहुत सारा बनेगा सी एस थ्री डॉट। जोड़ देना, जोड़ देना, यहां से बॉन्ड तोड़ो, जोड़ दो दोनों, तो क्या बनेगा, C S three C S three, साथ साथ में सी ओ टू और एच टू तो बनेगा ही बनेगा। ये तो बाय प्रोडक्ट है, ये तो बाय प्रोडक्ट है। वुड जैसा ही है तो बिल्कुल एग्जैक्टली वुड्स जैसा है भाई साहब, एग्जैक्टली वुड्स जैसा है। यहां देखो जैसा, यहां देखो जैसे, ये करो, एग्जैक्टली वुड्स जैसा है, एकदम भाई है उसका, एकदम भाई है उसका। कहां से बॉन्ड तोड़ोगे, देखो यहां से बॉन्ड तोड़ा करो, सी ओ एच के यहां से बॉन्ड तोड़ा करो, तो देखो यहां से बॉन्ड तोड़ो, बॉन्ड तोड़ा, देखो बॉन्ड तोड़ा, हाँ, तो यहाँ पे देखो क्या बना, यहाँ पे बना C H three C H two dot, यहाँ पे बना C H two dot C H three, दो बना दो ऐसे और जोड़ दो दोनों को, तो ऐसा बनेगा, plus C O two H two तो है ही।
सही है, सही है, सही है, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे देखो क्या ये पॉइंट रहेंगे, क्या सेम पॉइंट रहेंगे वुड्स जैसे, कि किसके लिए काम आता है, सिमेट्रिकल एल्केन्स के लिए। सी एच फोर नहीं बना सकते, और जब अनसिमेट्रिकल बनाओगे तो यील्ड क्या हो जाएगी, पुअर। देखो सारे पॉइंट सेम हैं वुड्स जैसे, सारे पॉइंट सेम हैं वुड्स जैसे। बोल हाँ या ना, बोल हाँ या ना, सही बात है, सही बात है, सही बात है, सही बात है, बिल्कुल सही है। अब जरा यहाँ देख एक बार, जरा यहाँ देख, देखो तो देखो एल्केन बन रहे हैं, यहाँ देखना, यहाँ देख एल्केन बना मीथेन, एल्केन बना ब्यूटेन। अब ध्यान से देख, ध्यान से देख, सपोज कर ऐसा है, अब देख दो जबरदस्त चीज दिखाने वाला हूं, बस फिर छोड़ रहा हूं ना। ये देखो सपोज करो ये है, ये डाई कार्बोक्सिलिक एसिड, कितने कार्बोक्सिलिक एसिड हैं, दो। कितने कार्बोक्सिलिक एसिड हैं, दो हैं। अब जरा ये देखो यहां से क्या बनेगा, जरा बताओ यहां से क्या बनेगा, सोचो। मैंने आपको क्या सिखाया, ये सी ओ एच है, यहां से बॉन्ड तोड़ो, ये सी ओ एच है, यहां से बॉन्ड तोड़ो, तो क्या बनेगा, क्या ये बनेगा C H two dot C H two dot. अब क्या इंट्रामोलिकुलर हो जाएगी, आपस में ही जुड़ जाएंगे आप, अरे एक ही मॉलिक्यूल के अंदर आ गए, आपस में ही जोड़ दो, आपस में ही जोड़ दो, तो क्या ये बन जाएगा, इथीन बन गई, बताइए इथीन बन गई, सही बात है सर। तो एल्कीन भी बनती है कोल्बे इलेक्ट्रोलिसिस से, केवल एल्केन नहीं बनती है, एल्कीन भी बन सकती है। देखो एल्कीन बना के दिखा दी, देखो एल्कीन बना के दिखा दी, सही है। जैसे यहां देखो, जैसे यहां देखो, जैसे यहां देखो, यहां देखो, जैसे NaOH और इलेक्ट्रोलिसिस। अब बताओ यहां पे क्या बनेगा, बताइए यहां पे क्या बनेगा, बताइए। कुछ नहीं, यहां से बॉन्ड तोड़, यहां से बॉन्ड तोड़, तोड़, तो जब बॉन्ड तोड़ोगे तो ये बनेगा C H double bond C H, और दोनों तरफ क्या रहेंगे, फ्री रेडिकल रहेंगे, फ्री रेडिकल रहेंगे। आप क्या करो, आपस में बॉन्ड बना लो, आपस में बॉन्ड बना लो, तो बॉन्ड बनेगा तो ऐसे ही तो बनेगा। क्या बन गया, एल्काइन बन गई, एल्काइन बन गई, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ईथाइन या फिर एसिटिलीन। समझे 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 समझे।
ठीक है, बस बस बस, हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया, है ना। चलो बाकी हम लोग मिलते हैं बेटा मंडे को। मंडे मिले पहले यार आग लगाओ चैट सेक्शन में जाने से पहले, फटाफट से सेशन को लाइक करो। देखो फटाफट से सेशन को लाइक करो कि हाँ जी सर जोश हाई है, जोश हाई है। सेशन को जल्दी से लाइक करो, कोई टेंशन की बात नहीं है सर। मजा आया आज, मजा आया या नहीं आया बताइए, मजा आया या नहीं आया पहले ये बताओ। <clears throat> मजा आया तो आज डे कौन सा है? थर्टीन। डे कौन सा है? थर्टीन। तो हैशटैग डे थर्टीन कंप्लीट, ये मुझे कमेंट करके बताइएगा, <clears throat> ये मुझे जरूर कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। अब बताओ लगा दे टिक, अब बताइए लगा दे टिक, लगा दे टिक, लगा दे, लगा दे, लगा दो सर, लगा दो, ठीक है। अब हम लोग कब मिलने वाले हैं? मंडे मिलने वाले हैं, जिसमें हम लोग हाइड्रोकार्बन्स का एल्केन्स खत्म कर देंगे। एल्केन्स आपका फिनिश हो जाएगा, एल्केन्स आपका फिनिश हो जाएगा कब? मंडे को, ठीक है। फिर Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Friday तक आपका हाइड्रोकार्बन्स खत्म, टाटा फिनिश, ठीक है, ठीक है। चलो thank you, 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 ठीक है। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, जाते जाते शेयर करिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ, make sure you subscribe to our channel also, alright. Comment करके मुझे बता दीजिएगा हैशटैग डे थर्टीन कंप्लीटेड। ठीक है, ठीक है, ठीक है, बाय बाय।